Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत खुश हैं और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की इस पाठशाला में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूं। बच्चों, अपन ने पीछे तीन क्लासेस जो की हैं उसमें आपने देखा होगा कि हमने क्या-क्या पढ़ा है। आपने पढ़ा है, समझा है और मैंने समझाने की कोशिश की है। बिल्कुल बच्चों, तो हमने जो जो पढ़ा है उसका रिवीजन आप साथ-साथ कर रहे हैं, क्योंकि मैं होमवर्क देके जा रही हूँ आपको और आप करके भी ला रहे हैं। जो होमवर्क मैंने दिया था वो आपने किया होगा, ऐसा मैं सोचती हूँ। साथ ही मैंने आपको एक नई चीज़ समझाई थी कि आपको कोई भी टॉपिक जब पढ़ाया गया है तो लास्ट में उसकी समरी ज़रूर बनानी है, राइट? तो वो समरी आपने बनाना सीख ली है, क्योंकि मैंने आपको समरी बनाना सिखाया था, है ना। समरी के साथ साथ कल जो लास्ट क्लास अपन ने ली थी उसमें आपने जो टॉपिक पढ़ा था, द्रव्यमान संरक्षण का नियम, स्थिर अनुपात का नियम, उन नियमों के अपन ने क्वेश्चन आंसर किए थे। आपने उनका रिवीजन किया होगा बच्चों। देखो, समय गुजर रहा है, समय की रफ्तार जितनी तेज है आपकी भी स्पीड वैसी ही हो, तभी जाके हम जो सोचा है अपने ने भविष्य में करने के लिए वो कर पाएंगे, राइट बच्चों? तो जोश और उमंग के साथ अपन ने जो टॉपिक पढ़े हैं वैसे ही उत्साह से आप भी सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे। तो बच्चों, अपन अब आज शुरू करेंगे अपना टॉपिक। उससे पहले हमने जो क्वेश्चन लास्ट क्लास में छोड़ा था उसका आंसर फटाफट सभी बच्चे मुझे कमेंट में बताएंगे कि आंसर क्या आया, ताकि मैं आपको वो आंसर निकाल के बता सकूं। मैंने कल कहा भी था कि आप लोग वो क्वेश्चन जो है प्रॉपर मेथड के साथ करेंगे तभी आपको बात समझ में आएगी बेटा, राइट? आपने किया है तभी आपके कमेंट आ रहे हैं फटाफट। वेरी गुड वेरी गुड, जल्दी जल्दी फटाफट बताइए कि क्या क्या आंसर आया है। क्वेश्चन जो था आपका, जो अपन ने शुरू किया था वो शुरू किया, लास्ट में अपन ने जो छोड़ा था कि मैं ये टॉपिक का जो आंसर है पूरे मेथड के साथ आपको बताऊंगी, राइट? तो फटाफट देखो क्या था उसका आंसर, क्या आना है। अपने पास क्या था, द्रव्यमान संरक्षण के नियम को सत्य करने सोडियम क्लोराइड। बेटा सोडियम क्लोराइड क्या होता है, NaCl, ठीक है। कितनी मात्रा में, इसको अपन क्या मानेंगे, X।
चौंतीस gram silver nitrate AgNO3, right? कितने ग्राम? 34.0 ग्राम। ठीक बच्चों, रिएक्शन में चलते हैं। रिएक्शन में क्या बना? Plus minus plus minus, right? Plus के साथ हमेशा माइनस जुड़ता है और माइनस के साथ हमेशा प्लस। तो क्या बन गया? NaNO3 plus AgCl, right बच्चों? आपने ही कुछ इस प्रकार ही किया है, फटाफट देखते जाएं। तो अपने पास सिल्वर नाइट्रेट 34 ग्राम हमने लिख लिया, ये आपस में प्रतिक्रिया करके 17 ग्राम सोडियम नाइट्रेट NaNO3, कितने ग्राम? 17 ग्राम, ठीक बात है। और AgCl कितना बेटा? 28.70 ग्राम। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अगले ने क्या पूछ डाला? अगले ने कहा कि उत्पन्न कितना सिल्वर क्लोराइड कितना उत्पन्न करेगा, है ना? 28.70 ग्राम यानी 70 ग्राम सिल्वर क्लोराइड उत्पन्न करेगा। कितना? सोडियम क्लोराइड, यानी X को आपको ज्ञात करना है। क्लियर? आपको क्या करना है? आपको कुछ नहीं, इन दोनों को जोड़ना है, सही है? इन दोनों को जोड़ो, 28 और 17, फटाफट जल्दी आपके सामने ही जोड़ के दिखाऊं या फिर आप खुद ही कर लेंगे? जल्दी बताओ देखें। आ गई बात समझ में? 45.70, देखो मैंने जोड़ दिया आपके सामने, है ना? ये रहा कैलकुलेशन। मेरे साथ साथ आपको भी ऐसे ही आना चाहिए, प्रैक्टिस जरूरी है। यहां पर क्या है भाई? X प्लस क्या है? 34, ठीक है। इस x को ज्ञात करने के लिए क्या करोगे तुम? 45.70 माइनस 34, राइट? कितना आ गया? 34 हो गया। अपने पास क्या बचा? 40, 11.70। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर हो गई होगी बच्चों। ध्यान दो, 45.70 में से 34 पॉइंट क्या 00 माइनस कर दो, कितना आया? 07.11। क्लियर? आंसर क्लियर है। देखो बच्चों, ये तो चलो फिर भी मैंने बता दिया है, साइड में कैलकुलेशन करके बता दी है, लेकिन आपको ये कैलकुलेशन खुद से ही करना है ताकि आपको ये बातें समझ में आ जाए, राइट? फटाफट कमेंट में लिखो कितना आंसर आया, क्या यही आंसर आया था आप सबका भी? जल्दी बताएं, जल्दी। Very good very good very good, जो लिख रहे हैं बच्चे सही आंसर है। ओके डन, सबका आंसर यही है तो बहुत ही अच्छी बात है।
इसी उम्मीद के साथ मैंने दिया था कि आप घर पे बैठ के उसको करेंगे, तो अच्छा लग रहा है कि आपने किया है, वेरी गुड बच्चों। चलिए आगे अब अपना चलते हैं अगला। मैंने एक बात और कही थी, क्या कि स्थिर अनुपात का जो नियम है उसके एग्जाम्पल भी करेंगे, तो उसका एक क्वेश्चन जो है एक बार करके देखते हैं, देखिए आपको बात समझ में आती है या नहीं। तो आपके सामने स्क्रीन पर उसका एक उदाहरण दिया हुआ है। देखो, किसी दिए गए यौगिक में हमेशा भार के अनुसार तत्वों का समान आयतन रहता है। क्या कह रहा है? भार के अनुसार आयतन समान। ध्यान दें, ध्यान दें बच्चों, भार के अनुसार क्या रहेगा भाई? आयतन स्थिर, आयतन नहीं बदलता है। जैसे CO2 अपन ने देखा था, CO2 का आयतन तीन अनुपात आठ नहीं बदला, चाहे CO2 किसी भी माध्यम से करवाई जा रही हो। क्लियर? वहीं पर H2O एक अनुपात आठ, जैसा अपन ने देखा वैसा ही अनुपात है, चाहे पानी झील का हो, झरने का हो, नदी का हो, तालाब का हो या कुएं का हो। राइट, बात समझ में आ गई होगी। अब ये तो था अपना क्वेश्चन। तो ये नियम किस नियम के अनुसार सही है बच्चों? ये हमेशा आपको पता हो कि जब तत्व है, कोई भी तत्व है, उसका भार हमेशा समान आयतन में स्थिर ही रहेगा, तो वो क्या होगा? स्थिर अनुपात का नियम। बात समझ में, यानी कि इसका आंसर क्या आएगा बच्चों? इसका आंसर आएगा स्थिर अनुपात का नियम। बात समझ में आ गई होगी। क्लियर? स्थिर अनुपात का नियम, ये तो हो गया क्लियर। क्वेश्चन समझ में आया? ये क्वेश्चन ऐसा है जो कई बार पूछा गया है एग्जाम में, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर कराया है। इनके एग्जाम्पल्स और अधिक आपको यदि करने हैं तो वो अलग से आपको इस चीज के लिए सर्च करो ताकि आपको वो बातें समझ में आ जाए। नहीं आ रहे हैं, नहीं एग्जाम्पल मिल रहे हैं तो कमेंट में लिख देना, मैं आपको अलग से इसके एग्जाम्पल करवा दूंगी। ओके, तो पहले अच्छे से नियमों को याद करोगे तभी वो आएंगे। क्लियर बच्चों? चलते हैं आगे, शुरू करते हैं अब अपना अगला प्रीवियस क्लास की समरी, जो रिवीजन है वो क्या है। अपने पास जो समरी है वो आप सबने बनाई होगी। समरी यानी कि लास्ट क्लास में बच्चों क्या पढ़ा था, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट फटाफट बच्चों, क्या पढ़ा था पहली क्लास में? अपन ने लास्ट क्लास में पढ़ा था द्रव्यमान, दो नियम पढ़े थे ना रासायनिक संयोजन के, द्रव्यमान संरक्षण का नियम, हाँ या ना? और क्या पढ़ा था? स्थिर अनुपात का नियम, स्थिर अनुपात का नियम, राइट। द्रव्यमान संरक्षण का नियम और स्थिर अनुपात का नियम क्या होता है? जिसमें द्रव्यमान संरक्षित रहता है, चाहे आप रिएक्शन से पहले देखें अभिकारक को और रिएक्शन के बाद उत्पाद को, हमेशा उनके जो भार है, उनका द्रव्यमान है, सदैव स्थिर रहता है, राइट। अपन ने H2O2 reaction की थी और 2H2O बना था और अपन ने देखा था कि इनका भार रिएक्शन से पहले और बाद में बराबर, राइट। बात समझ में आ गई। इसे ही अपन ने एग्जाम्पल देखा था स्थिर अनुपात का, तो वहां पर आप किसी भी तरीके से किसी जल को है या फिर CO2 gas है, उसको किसी भी माध्यम, माध्यम कोई हो सकता है, लेकिन यौगिक में उपस्थित तत्वों का अनुपात कभी बदलता नहीं है। ये रही आपके दोनों नियम, बात समझ में आ गए। यहां पर लिख देना उदाहरण, ठीक है, दोनों के उदाहरण, बस इसमें और कुछ नहीं लिखना है। अगर आपको चाहिए तो इसमें ज्यादा कुछ भी थ्योरी मत लिखना। यहाँ द्रव्यमान संरक्षण में इतना लिख देना, द्रव्यमान, द्रव्यमान क्या है? द्रव्यमान संरक्षित है, द्रव्यमान संरक्षित है। ओके बच्चों, वहीं पर स्थिर अनुपात में लिख देना, अनुपात सदैव स्थिर, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। समरी मीन्स 2 मिनट में पूरे 1 घंटे की क्लास को समराइज करना, इसे ही समरी कहा गया है भाई, संक्षिप्त में व्यक्त करना। ओके चलो जी, बात क्लियर हो गई, कल की बातें पूरी हुई, अब चलते हैं आगे। ओके, नया दिन नया कारवां होगा, नया टॉपिक होगा। तो वो टॉपिक क्या है आपका आज का? आज का टॉपिक अपना थर्ड नियम, जिसका नाम है गुणित अनुपात का नियम। बच्चों, अब गुणित अनुपात का नियम जो है वो क्या है, किसने दिया है, उसकी परिभाषा क्या है, प्रॉपर मेथड के साथ, उदाहरण के साथ अपन यहाँ पर शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना। सबसे पहले अपन देखते हैं कि गुणित अनुपात के नियम की परिभाषा क्या होती है, राइट बच्चों।
परिभाषाएं मैंने बहुत पीछे भी बताई है, आज भी बतानी। कहते हैं किसी भी टॉपिक को अपने सरल शब्दों में जितना अच्छे से व्यक्त किया जाता है वही परिभाषा बन जाती है, राइट। तो गुणित अनुपात के नियम की परिभाषा को कैसे समझेंगे, हम इसको किस तरह से व्यक्त कर सकते हैं, ध्यान से सब सुनना। कोई भी गणित अनुपात का नियम यह कहता है कि कोई भी एक तत्व, क्या कोई भी एक तत्व जिसका द्रव्यमान निश्चित है वो दूसरे तत्व के साथ जब जुड़ता है तो क्या करता है, नए यौगिकों का निर्माण करता है। कर दिया। निर्माण करने के बाद उनका जो अनुपात आता है वो सदैव एक सरल अनुपात होता है, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो यही परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। यदि दो तत्व एक से अधिक यौगिक बनाने के लिए संयोजित होते हो सकते हैं तो एक तत्व का द्रव्यमान दूसरे तत्व के एक निश्चित द्रव्यमान के साथ, किसके साथ? निश्चित द्रव्यमान के साथ संयोजित होता है तो छोटी पूर्ण संख्याओं के रूप अनुपात में होता है, यानी सरल छोटी पूर्ण संख्याएं सरल अनुपात में होता है। बात समझ में आ गई होगी। सरल अनुपात क्या है, किस तरह से हम बात कर रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं, ये एक उदाहरण से समझेंगे। इससे पहले आपके सामने एक तस्वीर नजर आई है, आ गई ना? ये क्या सोच रहे हैं, ये कौन व्यक्ति है, ये सज्जन पुरुष कौन है, ये कौन है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है जॉन डाल्टन। इन्होंने गुणित अनुपात का नियम दिया था, यानी गुणित अनुपात का नियम किसने दिया था? John Dalton. क्लियर? अब अपन चलते हैं आगे, ज्यादा समय को कंज्यूम ना करते हुए अपने टॉपिक पर आते हैं जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ताकि अपन उसको उदाहरण को जो एग्जाम में आएगा उसे अपन अच्छे से क्लियर कर सकें, राइट। तो अपन चलते हैं, परिभाषा समझ में आ गई, किसने दिया वो समझ में आ गया। अब एक उदाहरण स्क्रीन पर आपके सामने। बच्चों, यहाँ पर लिखा है यौगिक का नाम, यौगिक का अणुसूत्र, यौगिक का अणुभार, यौगिक में उपस्थित कार्बन ऑक्सीजन के द्रव्यमानों का अनुपात। ठीक है, ये तो एक आपके सामने एग्जाम्पल प्रस्तुत किया है। अपन इसको अपने तरीके से भी व्यक्त कर सकते हैं, जरा ध्यान से देखो। क्या बेटा, अपने को एक ऐसा चेकर बॉक्स बनाना है, ठीक है भाई, बना लिया। जिसमें आपको यहां रखना है कार्बन, यहां रखना है ऑक्सीजन, रख दिया। कार्बन ऑक्सीजन मिले तो CO भी बनता है और CO2 भी बनता है। यहां तक तो मेरे हिसाब से किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। याद है ना, समझ में आया हुआ है ना कि कार्बन ऑक्सीजन से CO भी बनता है और CO2। ये तो छोटी क्लासों में पढ़कर आए हैं आप, और नहीं भी आए हैं तो मैंने पीछे भी बताया है, राइट। अब सुनो, कार्बन एक परमाणु है, ऑक्सीजन एक सिंगल परमाणु है, ठीक बात है। कार्बन का इस CO में द्रव्यमान कितना है बच्चों, फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी। 12, सही है। और ऑक्सीजन का 16। ये बात आपको मैंने लास्ट क्लास में बताई थी, याद है ना, कि एक परमाणु ऑक्सीजन एक का तो 16 और O2 हो तो 32। आगे चलते हैं, इसमें भी कार्बन एक है तो 12, ऑक्सीजन O2 है तो क्या लिखा, 32। अब, अब क्या समझाना चाहती है मैडम, ये तो कर दिया, समझ में आ गया? फटाफट यस और नो लिखो, देखे जल्दी जल्दी। अब हम क्या समझ रहे हैं, अब हम ये कह रहे हैं कोई निश्चित द्रव्यमान वाला तत्व जब भिन्न भिन्न द्रव्यमान वाले तत्व के साथ संयोग करता है, जुड़ता है, तो उस भिन्न भिन्न द्रव्यमान वाले तत्वों का अनुपात परस्पर एक सरल अनुपात होता है। कैसे? कार्बन का अनुपात कितना है? एक अनुपात एक, तो ऑक्सीजन का एक अनुपात दो। यस और नो, बात समझ आई या नहीं? फटाफट बोलो। तो ये एक सरल अनुपात ही तो हुआ। इसे ही हम कौन सा नियम कहते हैं? गुणित अनुपात का नियम कहते हैं। बताओ बच्चों, समझ आया कि नहीं आया टॉपिक? वापस देख लो एक बार। निश्चित द्रव्यमान वाला तत्व अनिश्चित या भिन्न भिन्न द्रव्यमानों वाले तत्वों के साथ जब जुड़ता है तो उस तत्व का अनुपात भी एक सरल अनुपात होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाए। ओके, चलते हैं आगे, एक और उदाहरण की बात करते हैं बच्चों, जो बहुत इंपॉर्टेंट भी है और एग्जाम में आता भी है। क्या है, कैसे आता है, ध्यान दें। देखो बच्चों, हम लोग लेते हैं नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, ध्यान देना, ठीक है। नाइट्रोजन ऑक्सीजन लेकर के अपन ने यहां पर नाइट्रोजन लिख दिया, यहां ऑक्सीजन लिख दिया। इनसे बने हुए यौगिक कौन कौन से हैं? सबसे पहले लिखो NO, फिर N2O2, फिर N2O3, फिर N2O4, फिर N2O5। बात समझ में आ गई। देखो बच्चों, यहां पर आपने इस तरह से तो लिख लिया, लिख दिया ना, सबने लिख लिया, ये बात समझ में भी आ रही है। ये सब क्या है मैडम, ये याद करने होंगे क्या? आपको याद करने की जरूरत कहाँ है? NO, फिर नाइट्रोजन, NO, ये लो सिंपल और इजी कर दिया। N2O, एक ही ऑक्सीजन है, फिर N2 तो सब में सेम है, स्थिर द्रव्यमान, एक ऑक्सीजन के साथ जुड़ा, दो के साथ जुड़ा, तीन के साथ जुड़ा, चार के साथ जुड़ा, पांच के साथ जुड़ा। यहां तक क्लियर हो गया, याद करने की जरूरत नहीं ना? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यानी बात समझ में आ रही है मेरे बच्चों को, है ना बच्चों? बिल्कुल, कमेंट में जो लिख रहे हैं वेरी गुड बेटा, इस तरह से ही पढ़ते चलो, बड़ा अच्छा लग रहा है। नाइट्रोजन सब में N2 N2 है ना, सब में देखो ध्यान से, तो सबका क्या लिख दो, 28, हाँ या ना? क्योंकि केवल नाइट्रोजन का तो 14 होता है ना भाई, यहाँ 28। अब ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन में क्या आ रहा है? 16, 32, फिर 80। हाँ या ना? बात समझ में आ गई होगी, ये बात तो क्लियर है, हो गई। चलो भाई बच्चों, नाइट्रोजन का परस्पर अनुपात कैसा? एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक। बोलो हाँ या ना? अट्ठाईस अट्ठाईस तो एक अनुपात एक ही हुआ। तो ऑक्सीजन का क्या हुआ भाई अनुपात? एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पांच। हाँ या ना? बात समझ आ रही है या नहीं आ रही है? जल्दी बताओ, देखिए फटाफट सही से लिख लो, अच्छे से समझ में आना चाहिए ताकि बात क्लियर हो जाए। हाँ या ना? जल्दी बोलो, फटाफट कमेंट में लिखते जाओ। एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पांच। यस और नो? देखो जी, एक अनुपात एक अनुपात एक सरल अनुपात है, तो क्या नीचे वाला एक सरल अनुपात नहीं है क्या? पूर्ण संख्या के रूप में ऑक्सीजन जो भिन्न भिन्न द्रव्यमान में उपस्थित था वो भी परस्पर एक सरल अनुपात के रूप में व्यक्त किया गया है। अतः यह नियम भी, ये एग्जाम्पल किस नियम को फॉलो करता है?
गुणित अनुपात के नियम को फॉलो करता है। बात समझ में आ गई होगी। क्लियर हो गया ना बच्चों? जल्दी जल्दी कमेंट में लिखो यस और नो, और इसका भी स्क्रीनशॉट फटाफट ले लेंगे। देखें फटाफट, जल्दी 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 जल्दी, ये लीजिए स्क्रीनशॉट। वेरी गुड। आप चलते हैं आगे, हो गया। आइए जी, अगला नियम कौन सा नियम है जी? चौथा नियम, जिसका नाम है गेलुसेक का नियम। बच्चों, ये गेलुसेक का नियम क्या है? गेलुसेक ने किस पर्पस से ये नियम दिया? ध्यान दो, सोचो क्या था। गेलुसेक ने कहा कि तत्वों के बारे में हो गया, उनके द्रव्यमान को संरक्षित भी कर लिया, तो क्या तत्वों में गैसीय रूप नहीं होती? होती है, होती है ना। O two, N two, H two gas ही तो है। तो क्या उनका कोई अनुपात नहीं होता? क्या उनका आयतन, ताप, दाब में कोई रिलेशन नहीं है? तो उन्होंने एक नियम दिया, उन्होंने गैसों के लिए एक नियम दिया, इसीलिए उनका नाम अपने ही नाम पर रख दिया, गेलुसेक का गैसों के आयतन संबंधी नियम। ओके, बात समझ में आ गई होगी। तो क्या कहा उन्होंने? कहा कि जब गैसें कोई आपस में प्रतिक्रिया या अभिक्रिया करती है तो ऐसा आयतन में करती है जिसका एक दूसरे से और उत्पादों के आयतन से पूर्णांक अनुपात हो। बेटा बार बार पूर्णांक शब्द आ रहा है, जरा ध्यान दें। पूर्णांक आयतन मतलब पूरा अंक, टू थ्री फोर, राइट। ये पूर्णांक आयतन में यानी कि भिन्नात्मक रूप में वैल्यू ना हो। अभी एग्जाम्पल से और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। यदि वे गैसीय है, बस शर्त है कि प्रतिक्रिया करने वाली गैसें और उनके तापमान और दाब, जो दाब है वो सदैव क्या हो, स्थिर हो, राइट। जब स्थिर होगा दाब, ताप और दाब, तो हमेशा गैसों के आयतन सदैव क्या होंगे, स्थिर होंगे, पूर्णांक के रूप में होंगे, राइट। बात समझ में आ गई होगी। और ये सज्जन पुरुष जो यहाँ पर रखे गए हैं, इनको तो आप जानते हैं कौन है ये, जोसेफ लुइस गेलुसेक, जिन्होंने गेलुसेक का गैसों के आयतन संबंधी नियम दिया था। ओके, तो ये बात समझ में आ गई। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि बात क्लियर हो जाए जल्दी। चलो जी, अब आगे चलते हैं, इसका एक एग्जाम्पल करते हैं। बोर्ड पर, स्क्रीन पर आपको क्या दिखाई दे रहा है?
एक आयतन अणु H2, एक आयतन अणु Cl2 के साथ उदाहरण द्वारा दो आयतन अखंडित बिना टूटे गैस HCl निकालता है। सही तो है, H2Cl2 दे रहा, क्या करता है, 2HCl बनाता है, बना दिया। ये 2HCl जब बना रहा है तो वहां पर आपका आयतन कितना, कितना आयतन भाई, एक लीटर, एक लीटर, और यहाँ कितना हो गया, दो लीटर। तो इनका अनुपात पूर्णांक तो हुआ एक अनुपात एक अनुपात दो। हाँ या ना? भिन्नात्मक थोड़ी है, बिल्कुल भी नहीं, नहीं है ना, ये भिन्नात्मक नहीं है। इसका मतलब ये एक सरल पूर्णांक के रूप में व्यक्त किया जा रहा है। फिर भी मैं एक बात बोलना चाहूंगी, इस बात को जब आप पढ़ ही रहे हैं इस नियम को, तो आप दिमाग में इस बात को बिल्कुल क्लियर कर लें कि जब अभिकारक भी गैस, उत्पाद भी गैस, तो उनका अनुपात यदि सरल अनुपात आ रहा है, पूर्णांक आ रहा है, इसका मतलब यह नियम गेलुसेक का नियम है और ये उसी नियम पर आधारित है। जो मैंने अभी बोला है उस बात को आप लिख लें ताकि आपको ये बात बिल्कुल क्लियर क्लियर समझ में आ जाए। ओके, क्लियर हो गई बात? चलो जी, नीचे भी लिखा है N two three H two two N H three. Clear? N two plus three H two is equal to two N H three. Done. एक आयतन, तीन आयतन, दो। देखो जी बच्चों, क्या इनका अनुपात भी परस्पर एक पूर्णांक है? यस और नो? फटाफट जल्दी लिखो, जल्दी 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 कमेंट में फटाफट लिखते जाओ। Very good very good very good बच्चों, सही है बिल्कुल। तो बात समझ में आ गई होगी। ये है आपका गेलुसेक का आयतन संबंधी नियम जी। दोनों नियम क्लियर हो गए। पहला क्या था? पहला था गुणित अनुपात का, किसने दिया? जॉन डाल्टन। दूसरा कौन सा अनुपात है? गेलुसेक का, इसे किसने दिया? जोसेफ लुइस गेलुसेक, राइट। अब चलते हैं आगे। अगला नियम आता है अपना कौन सा? फोर्थ, फिफ्थ नियम। फिफ्थ नियम जो क्या है? आवोगाद्रो नियम, जिसे आवोगाद्रो नामक वैज्ञानिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है, कंफर्म है। इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस भी करेंगे, इसके एग्जाम्पल भी करेंगे, न्यूमेरिकल भी करेंगे इसका, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ओके, चलिए जी, आवोगाद्रो ने क्या कहा? इसने बहुत इजी शब्दों में बहुत कुछ कह दिया।
इसने क्या कहा? इसने कहा कि कोई भी यौगिक हो, उसका आयतन जितना होगा उतने ही उसमें अणुओं की संख्या होगी। यानी हमेशा V समानुपाती क्या? N, V आयतन, N अणुओं की संख्या। क्या कहा था? परिभाषा आपके सामने है। एक ही ताप दाब पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या सदैव क्या होती है बच्चों? समान होती है। क्या होती है? अणुओं की संख्या आयतन में हमेशा समान। दो आयतन दो अणु, एक आयतन एक अणु, चार आयतन चार अणु, तीन आयतन तीन अणु। ओके, बिल्कुल बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी। तो प्रारंभ में तो इसको आवोगाद्रो परिकल्पना कहा, लेकिन प्रयोग होने के बाद में इसे क्या कह दिया? आवोगाद्रो नियम कह दिया। ओके, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे। आगे देखो जी बच्चों, आगे है बात समझ में अगला। अब महत्वपूर्ण कुछ बातें बच्चों, महत्वपूर्ण कुछ बातें क्या है, क्या कहना चाहते हैं? देखो बेटा, अभी मैंने बोला कि जितना आयतन उतने उसमें अणु, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अणुओं की संख्या क्या आपको पता होगा। आपने छोटी कक्षाओं में, कक्षा नाइन्थ में, टेंथ में देखा है कि टीचर्स आपको आवोगाद्रो संख्या के बारे में बताते थे, है ना। बस वहां यही पता था कि एक संख्या है जिसे आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। पर क्यों, ये क्या था, आवोगाद्रो ने क्या सोच के बोला? उन्होंने कहा कोई भी पदार्थ है, ध्यान देना बेटा, ध्यान, कोई भी पदार्थ है, यौगिक बोल देते हो, चलो यौगिक बोल देते हैं, ठीक है, पदार्थ को छोड़ो, कोई भी यौगिक, ठीक, उस यौगिक में या कोई भी परमाणु या कोई भी अणु, ठीक, फॉर जैसे एग्जांपल H2O है, केवल हाइड्रोजन है, केवल ऑक्सीजन है, हो गया। कोई भी तत्व है, परमाणु है, अणु है, यौगिक है, उनमें कण तो हैं, उन कणों की संख्या हमेशा कितनी होगी और वो कब निश्चित होगी, तो उसके लिए उन्होंने क्या कहा, देखो, किसी भी गैस के एक ग्राम अणुभार में अणुओं की संख्या समान होती है। इस संख्या को आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। उन्होंने स्पष्ट कर दिया, कभी भी कहीं पर भी कैसे भी अगर आपने एक ग्राम अणुभार में अणुओं की संख्या देखी, एक ग्राम अणुभार में अणुओं की संख्या वो हमेशा जो भी होगी उसे आवोगाद्रो संख्या कहेंगे, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले रिसर्च किया, इन्होंने ही बताया, इसीलिए इनके नाम पर रखा गया। सेकंड है ना इंपॉर्टेंट बात, सेकंड क्या कहते हैं, ये जो संख्या है इसका मान विभिन्न विधियों से ज्ञात किया गया और मान प्राप्त क्या हुआ, 6.022 into ten to the power twenty three। आजकल ऐसा भी है, ये डिजिट थोड़ा ज्यादा है, 6.022 के बाद में जो है वो 98 आया हुआ है, तो वो संख्या जो है इंक्लूडेड कर दी जाती है और यहाँ पर कई जगह ऐसा लिखा गया है 6.023 into ten to the power twenty three, ये भी सही है अपने को तो, पर यही याद रखनी है ताकि आपको इजी रहे। ओके, चलिए जी, बराबर बात है। तो बात समझ में आ गई क्यों दी संख्या, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने ही वो रिसर्च किया। सेकंड, थर्ड पॉइंट क्या कहता है, किसी पदार्थ के एक मोल में उपस्थित कण, परमाणु, अणु या आयन, ठीक है, की संख्या हमेशा किसके बराबर होगी। सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ट्रिपल स्टार, एक मोल। बच्चों एक मोल मतलब क्या, कोई भी पदार्थ का मोल जो है वो परमाणु भार, चाहे वो यौगिक है तो यौगिक का अणुभार, परमाणु है तो परमाणु भार, वो हमेशा एक मोल के इक्वल चलता है। ठीक है, ध्यान रखना किसके इक्वल चलता है, एक मोल के। जैसे कि H two, H two है, अब H2O का अणुभार 18 एक मोल के बराबर, तो उसमें कणों की संख्या कितनी होगी, आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगी। राइट, बात समझ में आ गई होगी। ध्यान रखो आवोगाद्रो नियम क्या है, V समानुपाती N। मैं वापस बता रही हूं ध्यान से, V समानुपाती N, जितना आयतन उतने अणुओं की संख्या। सेकंड, आवोगाद्रो संख्या क्या कहती है, आवोगाद्रो नियम क्या कहता है, क्यों दिया गया, ये संख्या क्यों नाम आई, क्योंकि आवोगाद्रो संख्या इसलिए क्योंकि उन्होंने सबसे पहले बताया कि कोई भी संख्या है उस संख्या का जो एक ग्राम अणुभार होगा उसमें क्या होगा, अणुओं की संख्या हमेशा समान होगी। और जो संख्या उन्होंने बताई वो 6.022 into ten to the power twenty three, जो हमेशा एक मोल के इक्वल चलती है। अर्थात किसी भी तत्व का अणुभार परमाणु भार एक मोल के इक्वल चलेगा और एक मोल में परमाणुओं की, अणुओं की, कणों की संख्या सदैव two two into ten to the power twenty three होगी। क्लियर? यहां तक ये नियम समझ में आ गया। तो फटाफट चलते एक अपन करते हैं उदाहरण। उदाहरण क्या कह रहा है, मैंने जो बताया वो उदाहरण आपकी स्क्रीन पर आपको अब समझ में आएगा जो मैंने अब तक बोला है। कार्बन क्या है भाई बच्चों, एक परमाणु है, है कि नहीं? फटाफट बोलो जल्दी। परमाणु है, उसका द्रव्यमान संख्या या क्या कहें परमाणु भार कितना है, बारह। तो बारह ग्राम बराबर एक मोल। क्लियर हो गई होगी बात, हाँ या ना? एक मोल, उसका परमाणु भार या फिर अणु भार। सेकंड, एच टू ओ क्या एक अणु है, यौगिक में अणु, अणुभार अट्ठारह, एक मोल जल में अट्ठारह ग्राम, तो अट्ठारह ग्राम जल में कणों की संख्या आवोगाद्रो संख्या के क्या होगी बच्चों, बराबर। हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी, फटाफट फटाफट। बात समझ में आई या नहीं आई ना? ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसलिए इसको स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। पीछे जो मैंने बताया उसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना, जल्दी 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 जल्दी। क्लियर? चलो जी, अब चलते हैं एक एग्जाम्पल क्वेश्चन आ जाता है। चौंतीस ग्राम एन एच थ्री में मौजूद परमाणुओं की कुल संख्या यानी कणों की कुल संख्या बताओ, है ना। अब कणों की कुल संख्या कैसे ज्ञात करेंगे, जल्दी जल्दी करके बताओ फटाफट। अभी जो देखा था वैसे ही फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी कमेंट करो भाई। बच्चे कह रहे हैं आप करके दिखा दो मैडम। अच्छा जी बिल्कुल, अभी करते हैं, दो मिनट। थोड़ा तो आप भी कोशिश करो, थोड़ा दिमाग पर जोर डालो। पकी पकाई खिचड़ी हमेशा ठीक नहीं बच्चों, कुछ मेहनत करो। कहते हैं कि अगर मेहनत करोगे तभी उसकी जो रिजल्ट आते हैं उसका अनुभव अच्छा लगता है, ऐसे नहीं। अगर पका पकाया सब मिला तो आप सक्सेस भी हो जाते हैं, तो वो सक्सेस का मज़ा नहीं जो मेहनत करके आता है, राइट। तो मेहनत करो तभी जो सफलता मिलती है उसका मज़ा आता है। ओके, तो देखो जल्दी फटाफट आइए भाई शुरू करते हैं। बच्चों अपने पास चौंतीस ग्राम है, लेकिन पहले अपन शुरुआत कहाँ से करेंगे? देखो जी, एन एच थ्री में मौजूद परमाणु की संख्या चाहिए, तो अपने पास एन एच थ्री है, है ना। तो एक मोल जो एन एच थ्री है उसमें कितने ग्राम है? एन एच थ्री का अणुभार निकालो, कितना निकालोगे? एन एच थ्री का अणुभार निकालना आता है, N plus three H, nitrogen है कितना चौदह प्लस तीन कितना हुआ सत्रह ग्राम।
लीजिए सत्रह ग्राम आ गया। एक मोल NH3 में कितना है अणुभार, कितना है इसका? सत्रह ग्राम। कणों की संख्या सत्रह हो गई, सत्रह ग्राम आ गए। अब, अब अपने को क्या करना है, सत्रह तो आ गया। अगर सत्रह है तो सत्रह ग्राम में, सत्रह ग्राम NH3 में क्या कणों की संख्या कितनी भाई? सत्रह ग्राम में कितनी होगी कणों की संख्या? अवोगाद्रो संख्या के बराबर, जो पीछे मैंने बताया six point zero two two into ten to the power twenty three, right. तो भाई एक ग्राम में कितनी होगी बच्चों? Six point zero two two into ten to the power twenty three upon seventy gram. तो चौंतीस ग्राम में बच्चों जल्दी बताओ, six point zero two two into ten to the power twenty three बटा क्या सत्रह गुणा चौंतीस। बात समझ में आ गई होगी, हाँ या ना? जल्दी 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 फटाफट कैलकुलेशन कर दो, कितना आ रहा है आंसर, जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट फटाफट। वेरी गुड बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। आंसर आया है twelve point zero four. Yes और नो काट दो ना भाई, ये आ गया, हाँ या ना? क्लियर? चलो जी चलो, ये तो क्या है भाई चौंतीस ग्राम में है, हाँ या ना? अब जो चौंतीस ग्राम है उसमें NH3 जो लिखा गया है उसमें परमाणु कितने हैं? कितने परमाणु हैं? कितने हैं? चार। कितने हैं बच्चों? चार है, हाँ या ना? बोलो जल्दी जल्दी। अपने पास एक NH3 जो है उसमें कितने परमाणु हैं? एक मोल NH3 में परमाणु की संख्या कितनी है? चार। गिन लो, नहीं पता है तो। NH3, एक नाइट्रोजन प्लस तीन हाइड्रोजन, टोटल कितने हो गए? चार। हाँ या ना? चलो जी हो गए। तो बताओ बत्तीस ग्राम NH3 जो है उसमें परमाणुओं की संख्या कितनी? चार गुणा बारह पॉइंट जीरो चार, हाँ या ना? तो अड़तालीस पॉइंट जीरो फोर आंसर आ गया है। बताओ जी बताओ, समझ आया कि नहीं? जल्दी बताओ, क्लियर हुआ कि नहीं? जल्दी जल्दी जल्दी। मेरे होनहार बच्चे हैं सब, सबका आंसर सही आया है। देखो जिन्होंने कुछ ने तो कहा कि मैम आप ही करके दिखा दो, अरे हम तो करके दिखा देंगे, लेकिन आपको आ रहा है ना, देखो आप खुद से कर रहे हैं तो आंसर भी सही आ रहे हैं ना, ऐसा नहीं है कहीं नहीं लिखा है कि अपने को नहीं आता है या हम नहीं कर सकते हैं, ऐसी किसी भी बुक में नहीं लिखा है कि कोई भी कार्य असंभव है। अगर करना चाहें तो असंभव में क्या छुपा है बच्चों? संभव, राइट। जॉन डाल्टन का परमाणुवाद सिद्धांत, राइट। परमाणुवाद सिद्धांत, सबसे पहले परमाणु के बारे में, कण के बारे में जिस वैज्ञानिक ने बताया वो वैज्ञानिक कौन था? वो वैज्ञानिक था आपका कौन बच्चों? वो वैज्ञानिक था आपका, वो था जॉन डाल्टन, राइट, डाल्टन। अब इसने क्या किया, इसने किस प्रकार से अपने को कणों के बारे में बताया, तो वो सिद्धांत के कुछ बिंदु हैं, वो बिंदु अपन अभी देखते हैं किस प्रकार से इन्होंने समझाया था। तो अपने पास सबसे पहले अपन देखेंगे कि जॉन डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत है उसमें डाल्टन ने परमाणु के बारे में क्या बताया, क्या बताया भाई? उसने कहा कि परमाणु एक क्या है, बहुत ही छोटा कण है, राइट, जो विभाजित नहीं किया जा सकता। तो सबसे पहले क्या बताया उन्होंने, 1808 में वैज्ञानिक ने अनेक प्रयोग के आधार पर सिद्धांत प्रस्तुत किया, जिसमें सबसे पहले बताया था कि अति सूक्ष्म कणों से मिलकर बना है जिसे परमाणु कहा जाता है। किसे कहा जाता है परमाणु? छोटे से कण को, जिसे और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता है। और एक तत्व के सभी परमाणु आकार, आकृति तथा द्रव्यमान आदि गुणों में समान होते हैं, जबकि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु इन गुणों में भिन्न भिन्न। ध्यान दें, जैसे अपन ने कार्बन लिया तो कार्बन में सभी परमाणु या कण कार्बन के ही होंगे। वहीं दूसरी तरफ मैं बात करूं तो ऑक्सीजन की, नाइट्रोजन की, सोडियम की, तो ये परमाणु जिसके अंदर जो कण है वो कण हमेशा एक ही प्रकार के रहेंगे बच्चों, वो कभी बदलते नहीं है, तो उनके गुण भी समान रहेंगे। लेकिन कार्बन सोडियम का आप यदि तुलना करते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो तुलना करने पर ऐसा है कि वहां पर अपन देखते हैं कि वहां पर उनके गुण, आकार, आकृतियां सब क्या हो जाती है, बदल जाती है, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो अब चलते हैं आगे। अगला पॉइंट कहता है कि परमाणु को ना तो नष्ट किया जा सकता है और ना ही उत्पन्न किया। सही बात है, अपन कभी कार्बन को ऐसा है क्या पूरा नष्ट कर दें तो नया कार्बन थोड़ी उत्पन्न, नहीं, ऐसा नहीं है, वो नष्ट नहीं होगा, केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जाता है। देखो बच्चों, अभी अगर क्लास में आप इस तरह से जुड़े रहेंगे तो आपको क्लास, लाइव क्लास में ही आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, राइट। चलो भाई अगला देखो, अगला कह रहा है कि एक से अधिक तत्वों के परमाणु निश्चित अनुपात में संयोजित होकर बनाते हैं क्या, यौगिक या अणु। बच्चों ध्यान दो, क्या कहना चाह रहा है कि अगर आपने तत्व से यौगिक बनाया है, जैसे सी एच फोर है, राइट, एच टू ओ है, एच टू एस ओ फोर है, तो इनके अंदर जो परमाणु या तत्व मौजूद है उनका अनुपात निश्चित है, बदलता नहीं है। ये आपने कहां पर पढ़ लिया है? ये आपने पढ़ लिया है कहां पर मेरे प्यारे बच्चों? ये आपने पढ़ लिया है स्थिर अनुपात के नियम पर। सही बात है, बात समझ में आ गई होगी। अब आगे चलते हैं, अगला पॉइंट है आपका क्या? अगला है दो तत्वों के परमाणु गुणों में एक दूसरे से भिन्न भिन्न होते हैं, उनके परमाणु भार आकार भी भिन्न भिन्न होते हैं। सही बात है, इसमें कोई जानना या फिर नहीं जानने वाली बात नहीं है, सबको पता है कि परमाणु समान तो गुण समान, भिन्न तो सब भिन्न। तो ये बात तो क्लियर हो गई। सिद्धांत के कुछ बिंदु हैं पांच, जो पांचों बिंदु अभी फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। क्या है पहला? पहला कहता है कि कण जो है वो सूक्ष्म कण है। डाल्टन ने कहा कि पदार्थ के कण छोटे हैं, वो कण ही क्या है, परमाणु है। दूसरा पॉइंट क्या कहता है? दूसरा कहता है कि जो भी कण है, अगर तत्व में समान कण है, परमाणु समान कणों से मिलकर बना है, तो उनके गुण आकृति सब समान और भिन्न भिन्न तत्वों के गुण आकृति आकार सब भिन्न भिन्न होते हैं, राइट। तीसरा पॉइंट कहते हैं कि परमाणु को ना तो नष्ट किया जा सकता है ना ही उत्पन्न किया, राइट। हम लोग कभी भी किसी भी परमाणु या तत्व को कभी भी नष्ट नहीं कर सकते, एक रूप से दूसरे रूप में बदलते ही हैं। तीन पॉइंट क्लियर। चौथा, चौथा पॉइंट क्या कह रहा है? तत्वों के परमाणु निश्चित अनुपात में क्या होते हैं, संयोजित होते हैं, हमेशा उनका अनुपात कभी नहीं बदलता है। पांचवा पॉइंट ये कह रहे हैं कि भिन्न भिन्न तत्व परमाणु गुणों में एक दूसरे से भिन्न होते हैं, उनके परमाणु भार आकार भी भिन्न। इट्स नेचुरल थिंग अगर अपन सोच रहे हैं, बात समझ में आ गई होगी। ये बातें कुछ ऐसी जो जनरल है, ज्यादा कुछ नहीं है इसमें, आपको बात बिल्कुल क्लियरली समझ में आ गई है, राइट बच्चों। अब अपन देखते हैं अपन ने क्या पढ़ लिया। अपन ने पढ़ लिया डाल्टन के परमाणुवाद के सिद्धांत, राइट, सिद्धांत के कुछ बिंदु। अब इसके बाद सिद्धांत के बाद नियम। अब नियम क्या कहता है? नियम कहता है कि डाल्टन का नियम कहता है कि प्रत्येक पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है। क्या है भाई? प्रत्येक पदार्थ द्रव्य किनसे बना है बच्चों? छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है। परमाणु रासायनिक और भौतिक रूप से क्या है? अविभाज्य है। इसे कोई भी भौतिक और रासायनिक विधि के द्वारा अलग करना संभव नहीं है। राइट बच्चों, तो आपको नियम समझ में आ गया है। नियम क्या कह रहा है? कुछ नहीं कि परमाणु छोटे कण से मिलकर बना, द्रव्य सॉरी द्रव्य जो है वो छोटे कणों से मिलकर बना है, रासायनिक रूप से अविभाज्य है, जिसे विभाजित करना संभव नहीं है। राइट, इसलिए इसे भौतिक और रासायनिक विधि से पृथक नहीं किया जा सकता। फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जल्दी से इस नियम की। अब चलते हैं आगे। आगे क्या है? आगे है बच्चों, अब पढ़ेंगे अपन क्या? दोष। इस नियम के दोष क्या हैं? देखो बच्चों, अपन ने, अपन जनरली पता है क्या होता है, हम जनरल क्या सोचते हैं? हम सोचते हैं कि हमने जो काम किया वो बिल्कुल परफेक्ट है, उसमें कोई गलती हो ही नहीं सकती है, है ना। हम जनरली कहते हैं कि अपना नेचर ऐसा है, लेकिन ऐसा नहीं है। कोई भी कार्य करेंगे तो कुछ त्रुटियां रह जाती है, तो दूसरा व्यक्ति आता है, वो रिसर्च करता है, फिर उसमें कमियां निकालता है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ये कमियां नहीं निकाली जाती तो आज हम इतना एडवांस नहीं होते। डॉल्टन, डॉल्टन के बाद में रदरफोर्ड, बोहर, इन सब का आना, इन्होंने इतना रिसर्च करके बहुत कुछ बताया, परमाणु को आगे तक लेकर गए, तो वो सब कैसे, कहाँ से आता अगर ये कमियां नहीं। इसलिए हर जगह अपने को परफेक्ट होना होता है, लेकिन चीजें जो है उनमें सुधार भी जरूरी है, ठीक है। इसीलिए तो कह रहे हैं कि अच्छे से पढ़ो, जहां कमी लग रही है उसे सुधारो, सुधारो बच्चों, ताकि आपकी जो आगे की जर्नी है, जो भविष्य, सुनहरा भविष्य आपका इंतजार कर रहा है, वो जल्दी से आप उस चीज को, चीज तक पहुंच सकें, वो अपना टारगेट पूरा कर सकें। तो अपना पहला दोष क्या है? डॉल्टन ने कहा कि ये कण अविभाज्य है, विभाजित इसे करना संभव नहीं है। लेकिन जब आगे रिसर्च हुआ तो पता चला क्या कि ये कण के अंदर भी उपकण है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो उनमें विभाजित हो रहा है ना, फिर कैसे कह दिया कि विभाजित नहीं है? तो डॉल्टन इस बात को नहीं समझा पाया। कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आज मालूम तो चला ना कि दोष हुआ तो पता चला ना कि ये कण भी होते हैं। अगर रिसर्च आगे नहीं होती तो पता ही नहीं चलता। तो पहला दोष आता है एग्जाम में, इसके दोष कई बार पूछे भी गए हैं, इंपॉर्टेंट है। तो ये सामान्यतः तीन कणों से मिलकर बना होता है जिनको विभाजित किया जा सकता है। ये डाल्टन नहीं बता पाया। चलते हैं अगला, अगला क्या है? इस सिद्धांत के अनुसार एक तत्व के परमाणु द्रव्यमान और आकार आदि गुणों में क्या होते हैं?
समान होते हैं, किंतु समस्थानिकों की उपस्थिति के कारण एक ही तत्व के सभी परमाणु द्रव्यमान भार भिन्न भिन्न हो सकते हैं। कैसे? आपने बच्चों नाइन्थ क्लास में और टेंथ क्लास में भी क्या पढ़ा है? हाइड्रोजन तो पढ़ा है, हाइड्रोजन के समस्थानिक पढ़े, हाइड्रोजन का प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम, राइट, पढ़ा है ना। तो प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम जब आपने पढ़ा था तो हाइड्रोजन, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम, ठीक है, वन वन वन, लेकिन वन टू और थ्री, ठीक बात है, ये लिखा गया था। तो इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर इनके क्या कहा उन्होंने तो कहा कि तत्व के अंदर जो परमाणु है, परमाणु में जो कण है वो हमेशा समान तो समान भार रहेगा, बदलेगा नहीं। लेकिन इन्होंने कहा कि जब समस्थानिक रूप आ जाता है एक ही तत्व के अंदर, तीन कण अलग अलग हो गए, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटेरियम, पर इनका तो भार अलग अलग है, समान नहीं है। तो यानी कि समस्थानिक के बारे में भी डाल्टन नहीं समझा पाया, उस समय वो चीज रिसर्च में नहीं हुई, राइट। पहला क्या था, कण एक समान होते हैं, हाँ, लेकिन कण विभाजित भी होते हैं, वो नहीं समझा पाया। सेकंड, परमाणु आकार एक ही तत्व के सबके समान होते हैं, लेकिन जब समस्थानिक आ जाते हैं तो समान नहीं होते हैं। दोनों दोष याद हो गए हैं। आगे चलते हैं, अगला जो अपना है वो दोष क्या है, इस सिद्धांत के अनुसार दो तत्वों के परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं। बिल्कुल ये डाल्टन ने बोला था, परंतु समभारिक की जब खोज हो गई, समभारिक सम समान भार, अगर समभारिक की जब खोज हो गई तो समस्थानिकों के भार भी क्या हो सकते हैं, समान हो सकते हैं। ये बात भी वहां पर रिसर्च में नहीं थी, तो ये भी क्या बन गया, दोष बन गया। जिसको डाल्टन नहीं बता पाया है वो सब दोष हो गए। और लास्ट आता है अपना क्या, कि यह सिद्धांत गेलुसेक के आयतन के नियम की व्याख्या नहीं करता है, नहीं करता है, जबकि ये द्रव्यमान संरक्षण और स्थिर अनुपात के नियम की व्याख्या बखूबी क्लियरली कर देता है। तभी तो उन्होंने बताया था ना, स्थिर अनुपात में संयोग करते हैं और नष्ट नहीं किया जा सकता, उत्पन्न नहीं किया जा सकता, तो द्रव्यमान संरक्षण ही तो है। ओके, चलो जी, डाल्टन का जो सिद्धांत है मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया। ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और वो कैसे आएगा वो लास्ट में मैं जाते वक्त आपको बताकर जाऊंगी, तो आप लास्ट तक जुड़े रहें। फटाफट कमेंट कर दीजिए डाल्टन का सिद्धांत समझ में आया या नहीं। नियम, सिद्धांत के कुछ गुण और उनके बिंदु और नियम के बाद दोष, तीनों टॉपिक बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है। तो अब चलते हैं आगे।
अपन ने देख लिया परमाणु। जब परमाणु के बारे में पढ़ लिया बच्चों, तो परमाणु के बाद पढ़ने के बाद अब क्या आता है, उसका द्रव्यमान यानी उसका भार कितना होता है, ये तो जानना बनता है। तो हम अब अपना अगला टॉपिक जो है वो क्या है, अगला टॉपिक है परमाणु द्रव्यमान। बच्चों, अपन जब नाइन्थ में परमाणु द्रव्यमान पढ़ रहे थे तो वहां भी बहुत बड़ी-बड़ी परिभाषाएं लिख दी और कह दिया कि एक परमाणु को हाइड्रोजन के सापेक्ष मान करके अन्य तत्वों का परमाणु द्रव्यमान निकाल लो, और वर्तमान में कार्बन 12 को मानक मानकर उसके सापेक्ष अन्य तत्वों का द्रव्यमान निकाल लो। अब बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूजन कि परमाणु द्रव्यमान निकाला कैसे जाए। कुछ नहीं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। परमाणु द्रव्यमान मतलब क्या? देखो, कोई भी परमाणु सबसे छोटा होता है, इतना छोटा कि उसका द्रव्यमान मापन करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है, उस कण का। तो कोई भी परिभाषा में बोले तो एक लाइन में बताओ सिंपली, परमाणु द्रव्यमान क्या? किसी भी परमाणु के द्रव्यमान को ज्ञात करना ही परमाणु द्रव्यमान है, एक कण का द्रव्यमान, राइट, वो द्रव्यमान है। और उसकी जो इकाई है वो क्या होती है? यूनिफाइड, यूनिफाइड एटॉमिक मास, जिसे यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है, ये तो समझ में आ गया। अब हमें कैसे पता चले बच्चों, एग्जाम में परमाणु द्रव्यमान निकालना क्लियरली नहीं आता है, औसत परमाणु द्रव्यमान जरूर आ सकता है। परमाणु द्रव्यमान फिर भी यदि आए, किसी का पता ना हो, तो याद रखना, अगर एक ही तत्व के कई समस्थानिक है, है ना समस्थानिक, तो उन समस्थानिकों को पता करो। जैसे अपने पास फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन है, राइट, कार्बन है, मैं बता रही हूं, सामने बोर्ड पर देखते रहना, कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14, इनका परमाणु क्रमांक सबका 6 ही है। हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्राइटेरियम, परमाणु क्रमांक 1, 1, 2 और 3। ठीक बात है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं, समझ में आ गया। तो इनका परमाणु द्रव्यमान कार्बन 6 का 12, इसका 13 और इसका 14, ठीक है। बच्चों, जब आप द्रव्यमान निकाल रहे हैं तो मैक्सिमम तत्वों के द्रव्यमान जो होते हैं, तत्वों के, मैं ध्यान से सुनना मैं जो बोल रही हूँ, तत्वों के जो द्रव्यमान होते हैं वो लगभग परमाणु क्रमांक के दुगुने हैं। कोई 20 तत्व ऐसे होंगे बच्चों जो एक्सेप्शन में हैं, अपवाद स्वरूप है, जहां पर दुगुना नहीं हो रहा है। वो आवर्त सारणी जब मैं पढ़ाऊंगी आपको अगले चैप्टर में, तो वहां पर उन तत्वों के नाम लिखवाकर अलग से उनको अपन अलग से डिस्कस भी करेंगे वहां पर ही, क्योंकि यहाँ इतनी जरूरत नहीं है, यहाँ टॉपिक है उसको समझ जाओ ताकि बस इतना ही काम का है। ओके, तो ज्यादा डिटेल में नहीं है। तो जितना क्रमांक उसका डबल तो वो परमाणु द्रव्यमान होता है। अब आता है दूसरा टॉपिक, ये बात समझ में आ गई, या यूं भी कह सकते हो परमाणु क्रमांक का दुगुना क्या होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है। खत्म। कार्बन 12 के भाग से निकालो, हाइड्रोजन को मान के निकालो, इतना अपने को नहीं करना है। NEET वाले बच्चे, जेई वाले बच्चों के लिए सबसे सिंपल टिप्स है कि वो आसानी से इस चीज को पढ़ सकते हैं। ओके, तो इस चीज को ज्यादा मतलब ट्रिक के हिसाब से पढ़ो तभी इजी लगेगा, वरना घूमते रहोगे, घूमना नहीं है। ओके, टॉपिक समझ में आ गया। अब चलते हैं अगला। अगला टॉपिक क्या है, औसत परमाणु द्रव्यमान। बच्चों औसत परमाणु क्या है, तो परमाणु द्रव्यमान संभव नहीं था इतने छोटे कणों का निकालना, तो अगला टॉपिक आया आपके औसत परमाणु द्रव्यमान। मैं बच्चों NCERT बुक का एक एक टॉपिक आपको क्लियर कर रही हूँ। NEET वाले बच्चे, इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों के लिए तो ये है ही, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। NEET वाले जो बच्चे हैं वो भी NCERT के एक एक लाइन को पढ़ लें, एक एक लाइन को आपने यदि पढ़ लिया तो NEET क्रैक करने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। NCERT और NCERT अच्छे से पढ़ो, राइट। तो इसीलिए आप अच्छे से लगातार जुड़े रहें, फटाफट इन चीजों को देखो, समझो और करो। ओके, तो चलो टॉपिक पर आते हैं, औसत परमाणु द्रव्यमान। भाई औसत परमाणु द्रव्यमान क्या है? एक तो, तो छोटा है, उसको निकाल नहीं सकते, तो हमने क्या किया, हमने किया कि अपन जिन जिन तत्वों के समस्थानिक है उनके समस्थानिकों को जोड़ा और जितने समस्थानिक है उसको उससे डिवाइड कर दिया, तो वो क्या हो गया अपना औसत परमाणु द्रव्यमान। जैसे तत्वों के समस्थानिकों का द्रव्यमानों का योग समस्थानिक की कुल संख्या के बराबर होता है। कार्बन का सबसे सिंपल एग्जाम ले एग्जाम्पल ले लेते हैं, कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14, ठीक है। अब तीनों को जोड़ दो, 12 प्लस 13 प्लस 14 बटा तीन। बात समझ में आ गई, हाँ या ना? फटाफट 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 बताओ जल्दी। अब इनका औसत निकाल दो जल्दी, कितने आए <clears throat> जल्दी बताओ कमेंट में फटाफट फटाफट। इसका आंसर जो सबसे पहले देगा वही आज की क्लास का सबसे होनहार बच्चा होगा। औसतन जो वैल्यू आएगी वो भी कितनी आएगी, 13, क्योंकि अपन सब जानते हैं कि अपने पास जो वैल्यू है उनका औसत तो वही निकलेगा ना भाई, जितनी वैल्यू है। तो 12, 13 और 14 का औसत तो कितना बैठा, 13 ही बैठेगा ना, आप निकाल के देख सकते हैं। इसीलिए प्रकृति में वैसे तो सबसे ज्यादा मात्रा में कार्बन 12 और 14 की बताई गई है, वैल्यू सबसे ज्यादा उसी की होती है। फिर भी आप औसत परमाणु द्रव्यमान इस प्रकार निकाल सकते हैं। राइट बच्चों, तो थोड़ा सा और आगे चलते हैं और अपन देखते हैं कि अपन किस तरह से इनको और अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो ये बात तो क्लियर हो गई औसत परमाणु द्रव्यमान की और किसकी, परमाणु द्रव्यमान की। क्लियर। आगे चलते हैं, अपना अगला टॉपिक क्या है भाई? अगला है आणविक द्रव्यमान। ये एग्जाम में पूछा जाता है, टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है। बच्चों आप लोग यदि लगातार मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा कि जो टॉपिक मैं पढ़ा रही हूँ, जो टॉपिक मैं पढ़ा रही हूँ उसमें क्वेश्चन कौन से बनने हैं, कितने नंबर के बनने हैं, मैं साथ साथ बता रही हूँ। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लोग इसे अच्छे से नोट करें, राइट, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। NEET वाले बच्चों को तो पता है कि एक मार्क्स के क्वेश्चन जो है, दो दो मार्क्स के क्वेश्चन है, डायरेक्ट उठने, डायरेक्ट। कोई भी कोई भी यौगिक अपने पास होगा, अणु होगा, उसका आणविक द्रव्यमान डायरेक्ट निकालना पूछेगा तो आपको पता होना चाहिए, राइट बच्चों। तो बात देखो ठीक से, कितना आएगा, क्या बैठेगा, आणविक द्रव्यमान किसे कहते हैं। तो आणविक द्रव्यमान किसे कहते हैं? किसी भी पदार्थ के अणु में परमाणु का जो द्रव्यमान होता है उनका योग ही क्या है, उसका आणविक द्रव्यमान है। लास्ट क्लास जो थी उसमें अपने ने आणविक द्रव्यमान निकालना, अणुभार जिसे मैंने कहा था वो निकालना सीखा था, वही आणविक द्रव्यमान भी होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बच्चों H2O। अब आप सोच रहे होंगे कि हम थ्योरी पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, ध्यान करो, मैं वही चीज पे ध्यान दे रही हूँ जो एग्जाम में आनी है। ध्यान से पढ़ो। H2O, hydrogen plus oxygen, कितने हाइड्रोजन? दो, दो गुणा एक प्लस ऑक्सीजन कितना? सोलह, दो प्लस सोलह बराबर अट्ठारह। अब बच्चों होमवर्क है H two S O four का, फटाफट करके कल मेरे को बताना, कल जब अपन आएंगे तो मेरे को निकाल कर बता देना कि H two S O four का कितना आ रहा है। ये होमवर्क है, होमवर्क फटाफट नोट करो, H two S O four का कितना होगा, ये आपको मेरे को नेक्स्ट क्लास में बताना है। मैं आप सबसे पूछूंगी कि H two S O four का आणविक द्रव्यमान कितना आया। ओके, बात समझ में आ गई होगी। आप यहाँ पर सी एच फोर का भी निकाल कर देखेंगे, दो मैंने बता दिए हैं, इन दोनों के निकाल कर देखोगे कितना आता है। यदि आपको इस तरह से करना आ रहा है इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है। मैंने इस पे ज्यादा समय नहीं लगाया है क्योंकि मैंने ये टॉपिक आपको पीछे भी बताया है, लेकिन अलग से टॉपिक दिया हुआ है इसलिए मैंने यहाँ पर भी आपको समझा दिया है। क्योंकि इलेवन के बच्चे अभी छोटे-छोटे हैं ना, उन्हें लगता है ये टॉपिक तो मैडम ने कराया ही नहीं, टॉपिक तो NCERT में था, इसलिए ओके ज्यादा टेंशन नहीं है, फ्री होके मस्त चिल मार के पढ़ो। ओके, चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो आणविक द्रव्यमान था, आणविक जो द्रव्यमान है उसको अपन और किस तरह से कोरिलेट कर सकते हैं, ध्यान देना। आणविक द्रव्यमान पढ़ने के बाद आपको ये लग रहा होगा कि आणविक द्रव्यमान तो अणुभार जैसा ही बिल्कुल है, लेकिन यहाँ पर एक टॉपिक दिया है सूत्रभार, इसके आगे दिया है। तो आणविक द्रव्यमान से सूत्रभार को कोरिलेट इसलिए कर रही हूं क्योंकि यदि सी एच फोर है, ठीक है, एच टू ओ है, इनको यदि आप सॉलिड फॉर्म में रखें तो ये पर्टिकुलर परमाणु आपको अणु के रूप में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे यौगिक होते हैं जो अणु के रूप में बिना आयनित हुए नहीं रहते, आयनित फॉर्म में ही रहते हैं। जब जो तत्व आयन के फॉर्म में रहते हैं तो उनका कभी भी अणुभार ना या आणविक द्रव्यमान ना निकालकर उस समय हम उसको शब्दों में क्या बोलते हैं, सूत्रभार कहते हैं। मैं वापस बोल रही हूं, आणविक द्रव्यमान में कोई भी अपन यौगिक अणु लेते हैं तो वो पर्टिकुलरली इंडिविजुअल अणु के रूप में, तत्व परमाणु के रूप में रह सकता है, जैसे सी एच अलग-अलग आराम से आपको दिखाई देंगे। लेकिन वहीं पर कुछ ऐसे यौगिक होते हैं जिनमें मौजूद परमाणु अणु फॉर्म में नहीं दिखाई देते, हमेशा आयनित फॉर्म में दिखाई देते हैं, तो वहां पर आप उसका आणविक भार ना बोलकर, आणविक द्रव्यमान ना बोलकर क्या बोलेंगे, सूत्र भार, राइट। तो यहाँ पर निकालने का मेथड सेम है लेकिन थोड़ा सा चेंज है, इसलिए मैं कह रही हूँ क्या, तो यहाँ पर अपन जब आयनित फॉर्म में बात करेंगे तो सूत्र भार बोलेंगे। तो सोडियम के लिए अपन लेते हैं 23 और क्लोरीन के लिए अपन क्या लेते हैं 35.5। बात समझ में आ गई होगी। तो इस प्रकार अपन क्या कर सकते हैं, सूत्र भार की भी डेफिनेशन अपन निकाल सकते हैं। और सूत्र भार केवल नाम अलग दिया गया, क्यों दिया गया उसका रीजन मैंने आपको बता दिया है। एग्जाम में परिभाषा नहीं आती, केवल पूछा जाता है कि सूत्र भार कैसे, सूत्र भार जब जब क्या होता है, कोई भी यौगिक जिसमें उसमें उपस्थित परमाणु क्या नहीं रह सकते हैं, अणु फॉर्म में मौजूद नहीं होते हैं, हमेशा आयनित फॉर्म में होते हैं, तो उसका आणविक द्रव्यमान ना निकालकर सूत्र भार निकाला जाता है। मोल संकल्पना क्या है? अब बच्चे सोच रहे हैं मैडम हमने चैप्टर को कहाँ से शुरू किया और कहाँ आ गए, ये मोल क्यों ले लिया, ये संकल्पना इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? जरा ध्यान से सुनो।
मोल शब्द पदार्थ में जो कण होते हैं उनके लिए प्रयुक्त होता है, कोई दिक्कत नहीं, ये बात तो ठीक है। अब पदार्थ तो अपन स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं, अभी तक उसी को पढ़ रहे हैं। अब वो जो टॉपिक है, जो पदार्थ है, उसमें जो आपने मोल लिया है, वो मोल ही क्यों, कोई और शब्द क्यों नहीं यूज किया? तो एक वैज्ञानिक आए जिन महाशय की जो तस्वीर है आपको दिखाई दे रही है स्क्रीन पर, ये महाशय जी कौन है? ऑस्टवाल्ड है, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिसर्च किया और रिसर्च करके लेटिन भाषा का एक शब्द उठाया, वो शब्द था मोल। उठाया क्या? मोल। और मोल ही क्यों उठाया? क्योंकि जिसका अर्थ होता है संग्रह या ढेर, यानी बहुत सारे कण एक साथ आ जाना। तो इन्होंने कहा कि ये शब्द बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिट होगा पदार्थ के कणों की संख्याओं को ज्ञात करने के लिए, क्योंकि एक पदार्थ में बहुत सारे कण होते हैं, राइट। अब बात समझ में आ गई कि मोल संकल्पना क्या है। किसी भी पदार्थ के कण की, या यूं कह दूं कि पदार्थ की मात्रा को जब मापा जाता है तो उसके लिए वो शब्द यूज किया और इस पर जो थ्योरी बनी उसे नाम दे दिया गया क्या? मोल संकल्पना, राइट। बात समझ में आ गई होगी। फटाफट लिखा हुआ मैं एक बार रीडिंग कर देती हूँ ताकि मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को ये ना लगे कि मैडम क्या लिखा हुआ है, हमें तो पता ही नहीं चला। फटाफट देखो, आमतौर पर हम दैनिक गतिविधियों में दर्जन, ग्रास, रिम आदि शब्द 12, 144 और 500 क्रमशः देखो, दर्जन में 12, ग्रास में कितना 144 और रिम में कितना होता है 500। एक एक का बता रहा है, एक रिम में कितना, एक दर्जन में कितने, अपन एक दर्जन केला लाए तो कितने केले चढ़ेंगे, 12 ना, यस और नो। तो बात समझ में आ गई होगी। तो उसी प्रकार संख्याओं को व्यक्त करने के लिए करते हैं। परमाणु एवं अणु अत्यधिक सूक्ष्म कण है, राइट, ये मैं बात बता चुकी हूँ। तथा पदार्थ की न्यूनतम मात्रा में भी इनकी अत्यधिक क्या होती है, संख्या होती है। वृहत यानी बहुत ज्यादा संख्या को व्यक्त करने के लिए क्या प्रयुक्त हुआ, मोल। बात समझ में आ गई जो मैंने अभी समझाई थी। यह पद किससे, लेटिन शब्द मोल से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है ढेर या संचय। क्लियर हो गई है बात, यस और नो फटाफट कमेंट में लिखेंगे जल्दी जल्दी। इसका उपयोग सर्वप्रथम ऑस्टवाल्ड को द्वारा कितना अठारह सौ चौरानवे में किया गया था। अणुओं और परमाणुओं की का ढेर माना जा सकता है। ओके, बात समझ में आ गई होगी। फटाफट स्क्रीनशॉट मारो और इसको ऐसे के ऐसे अपने नोट्स में भी लिखना है। प्रॉमिस करो फटाफट कि लिखेंगे मैम। डन, जल्दी जल्दी जल्दी। तो अब चलते हैं अपन आगे, अपना अगला टॉपिक क्या है? मोल संकल्पना क्या होती है। पीछे जो पढ़ा है वो हिस्ट्री कि मोल संकल्पना कहाँ से लिया गया, ये शब्द साइंटिस्ट को कैसे मिला, कहाँ से मिला, कैसे आया, बता दिया। अब इसका अर्थ क्या होता है बता दिया वैसे तो मैंने, फिर भी एक बार ध्यान से और सुनो। मौन संकल्पना जब बात आई तो कहा कि कण बहुत छोटे छोटे, इनकी संख्या काफी है, तो काफी संख्या है तो एक मात्रक तो बनना है ना, मात्रक से तो व्यक्त करोगे ना संख्याओं को, तो वो मात्रक क्या आया? मोल। क्या आया मेरे प्यारे बच्चों? मोल, राइट। इसलिए अपन इसकी मात्राओं को मोल मात्रक प्रयोग किया जाता है। सेकंड पॉइंट क्या कहता है? फर्स्ट समझ में आ गया, परमाणु और अणु का आकार अति सूक्ष्म होता है, बहुत कम मात्रा में इसकी इनकी संख्या काफी अधिक होती है। इस संख्या को व्यक्त करने के लिए एक मात्रक की आवश्यकता होती है, जैसे लंबाई को मीटर में मापते हैं, द्रव्यमान को केजी या ग्राम में मापते हैं, वैसे ही पदार्थ की मात्रा को किसमें मापा जाता है? मोल मात्रक में मापा जाता है। डन। आगे, किसी पदार्थ की वह मात्रा जिसमें उतने ही कण उपस्थित होते हैं जितने कार्बन 12 के समस्थानिकों के ठीक 12 ग्राम में उपस्थित होते हैं, उपस्थित परमाणुओं की संख्या होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बट नॉट लास्ट क्या है ये? 6.022 into ten to the power twenty three, right. ये कणों की संख्या है। कहते हैं कि कोई भी पदार्थ हो, पदार्थ में मात्रा या यूं कहूं संख्या किन की? कणों की। मेरे बोलने पर जो शब्द मैं बोल रही हूं उन पर गौर फरमाओ। कोई भी पदार्थ कितना भी हो, पर परमाणुओं की संख्या हमेशा किसके बराबर होती है? 6.022 into ten to the power twenty three के बराबर। डन। जिससे किसने दिया था सबसे पहले ये संख्याओं को? अवोगाड्रो ने दिया था, राइट। तो अवोगाड्रो ने जब ये संख्या दी तो उन्होंने ये बताया कि पदार्थ का भार बदल सकता है, पर भार में उपस्थित कणों की संख्या वो भी एक मोल में कभी नहीं बदलेगी। एक मोल में भार बदल सकता है, पर एक मोल में कणों की संख्या कभी नहीं बदलेगी, जो हमेशा कितनी होगी? अवोगाड्रो नंबर के बराबर होगी। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अवोगाड्रो जो नंबर होता है वो 6.022 into ten to the power twenty थ्री। बात समझ में आ गई होगी। अवोगाद्रो जो नंबर होता है वो क्लियर हो चुका है। चलते हैं आगे। अब इस चीज को और अच्छे से कैसे समझा जा सकता है, तो फटाफट देखो आपकी स्क्रीन पर एक तस्वीर आ चुकी है, मापनी तुला, जिसके ऊपर क्या रखे गए हैं, दो पदार्थ रखे गए हैं, कण आपको दिखाई दे रहे हैं, दे रहे हैं ना बच्चों? बिल्कुल। ध्यान दो बेटा, पदार्थ डाल दिया, सोच लो ऐसा कि ये क्या है आपके ब्लैक, क्या है, ब्लैकबेरी है, ठीक है, ब्लैकबेरी है, ठीक है। अब ब्लैकबेरी यहाँ पर अलग-अलग मापे, इसको कार्बन मान लो, इसको कॉपर मान लो, ठीक है, दो अलग-अलग टाइप्स की ब्लैकबेरी में वेरिएशन दिया, ठीक है, अलग-अलग तरह के, थोड़ा सा चेंज किया, डन, थोड़े छोटे आकार की, थोड़े बड़े आकार की। अब देखा तो इसका वजन तो आया 12 ग्राम और बड़ी वाली का वजन आया 63.5 ग्राम, लेकिन इनका मान दोनों का कितना है, एक मोल है। है दोनों कितनी, एक मोल है। नया वेरिएंट आया ब्लैकबेरी का, ठीक है, तो दो वेरिएंट अलग-अलग हो गए भाई। तो अब पहले और दूसरे में जो आए हैं वो एक और दूसरे में देखो, यहाँ पर भी वही है, यहाँ पर भी वही है, लेकिन भार अलग-अलग है। भार बदल सकता है, एक मोल में भार बदल सकता है, लेकिन कणों की संख्या सदैव क्या होती है, अवोगाद्रो नंबर के बराबर होती है। शायद मेरी बात समझ में आ गई होगी बच्चों। फिर से इस बात को नोट करो, अभी अभी जो आप कॉपी पेन लिए हुए हैं अपनी कॉपी में लिखो कि एक मोल में परमाणुओं की संख्या सदैव six point zero two two into twenty ten to the power twenty three. एक मोल में ग्राम में मात्रा बदल सकती है। जैसे अगर मैं बोलूं कार्बन का परमाणु भार 12, नाइट्रोजन का 14, सोडियम का 23, ठीक है, लेकिन इन सब का यदि मैं एक मोल लूं, कितना मोल लूं, एक मोल लूं, एक मोल लूं, तो इनके मान हमेशा कितने होंगे, आवोगाद्रो नंबर के बराबर होंगे। शायद बात समझ में आ गई है। अब कभी भी नहीं भूलोगे, कभी भी नहीं भूलोगे, राइट। अब चलते हैं आगे।
अपन एक सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि बच्चों अपन जो टॉपिक पढ़ेंगे उसके अंदर ये सबसे इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल्स को करना। मोल कॉन्सेप्ट पे न्यूमेरिकल आता है जिसमें सबसे ज्यादा गलतियां होती है, लेकिन आज के बाद वो गलतियां खत्म, क्योंकि मैं इसके बाद आपको इसके न्यूमेरिकल्स भी कराऊंगी, प्रैक्टिस कराऊंगी, तो एंड तक बिल्कुल क्लियर पूरा टॉपिक देखना, ठीक है। तो जब भी आप मोल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं उसमें आपको कई तरीके से क्वेश्चन आता है। जस्ट लाइक इस डायग्राम में मैं सार बनाकर आप लोगों के लिए लाई हूं, ये डायग्राम आप सबको बनाना है। तो देखो बच्चों, अपने पास मोल में चीजें हो सकती है, ग्राम में हो सकती है, कण में हो सकती है और कोई गैस का आयतन हो सकता है। या तो ये इनमें बदलेंगे या फिर ये इसमें बदलेगा, दो ही तरीका है। तो ध्यान दो, अगर क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या, क्या क्वेश्चन में, क्वेश्चन में यदि मोल दिया गया है और कहा जाए कि चार मोल सोडियम में, चार मोल सोडियम में कितने ग्राम में मात्रा होगी, चार मोल सोडियम की को ग्राम में कन्वर्ट करो, तो आप क्या करेंगे? आपको कुछ नहीं करना। उस समय जो भी सोडियम का अणुभार है उससे क्या कर दो, चार से गुणा कर दो। क्या कर दो, गुणा कर दो। जब मोल को किसमें कन्वर्ट करना है, ग्राम में, तो क्या कर दो, अणुभार से गुणा कर दो। और वहीं यदि ग्राम में मात्रा को मोल में कन्वर्ट करना है तो अणुभार का क्या दे दो मेरे प्यारे बच्चों, भाग दे दो। It's a very important topic जिसे आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। ओके, तो बात समझ में, ग्राम में मात्रा को क्या मोल में बदलते हैं तो क्या करते हैं, कमेंट में लिखो फटाफट। ग्राम को मोल में अणुभार का भाग, मोल को ग्राम में अणुभार से गुणा। ठीक है, सेकंड, फर्स्ट क्लियर, सेकंड, अगर मोल को क्या करना पड़े, मोल को कणों की संख्या में, ध्यान देंगे, ध्यान देंगे, ध्यान देंगे, मोल को कणों की संख्या में बदलना है। कणों की संख्या, परमाणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या, डजंट मैटर।
क्या कण, अणु भी हो सकता है, परमाणु भी हो सकता है, आयन भी हो सकता है। ओके, अगर वो इसमें बदल रहा है, इसको बदलना है तो आवोगाद्रो संख्या। बच्चों, कण शब्द आते ही, कणों की संख्या शब्द आते ही तुरंत क्लिक करो कि ये किसने बताया, ये संख्या किसने दी, आवोगाद्रो ने, यानी यहाँ आवोगाद्रो ही लेना है। अब कब गुणा कब भाग। जब आप मोल को कण में बदलो तो गुणा, मोल को किसी में बदलो तो गुणा, और मोल में किसी को बदलो तो भाग। मोल को किसी में बदलो तो गुणा, मोल में किसी को बदलो तो भाग। बात समझ में आ गई है, हाँ या ना? फटाफट कमेंट में लिखो, जल्दी जल्दी। जितने जोश से मैं पढ़ा रही हूं उससे दुगुने जोश से, रफ्तार से आप कमेंट करो जी। आगे चलते हैं, अगला टॉपिक वहीं पर मोल का तीसरा पार्ट, जिसमें हम कहें कि गैसों का आयतन। NTP, what is the NTP? Natural temperature and pressure. Okay, pressure सही से बोलो, ठीक है जी। हाँ, मोल को किसमें बदले? एनटीपी पर आयतन में तो 22.4 से गुणा, अगर आयतन गैस का दिया है उसको मोल में बदलो तो 22.4 का क्या कर दो जी, भाग दे दो। हाँ जी, बिल्कुल सही, क्या बात है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे चमकते हुए सितारों, मेरे डॉक्टर, मेरे इंजीनियरों, बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हो। इतने ही जोश और उमंग के साथ पढ़ते रहो, तुम्हारा भविष्य बहुत उज्जवल है। चले आगे, बात समझ में आ गई। फटाफट इसका एक स्क्रीनशॉट आप ले लें ताकि बात समझ में आ जाए। जल्दी जल्दी ले लिया जी। अब आओ जी अगला टॉपिक, ये बिल्कुल क्लियर, कब गुणा कब भाग, ठीक है। किसी मोल को किसी में बदलना गुणा, किसी को मोल में बदलना भाग। ओके, चलो जी, अब अपना आता है अगला टॉपिक जो आज का लास्ट टॉपिक है, but not the least. Okay, तो चलिए मोलर द्रव्यमान। जैसे बच्चों अपन कणों की संख्या के लिए अपन क्या करते हैं, मोल शब्द यूज कर रहे हैं, जैसे कि परमाणु की मात्रा या परमाणु की संख्या, अणु की संख्या, तो वहां लिख दिया मोल। अगर वहीं पर परमाणु द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, तो क्या लिख दो, मोल के अनुरूप मोलर द्रव्यमान। तो परिभाषा देखेंगे जरा। आसान शब्दों में कहें तो किसी पदार्थ के एक मोल के द्रव्यमान को उसका मोलर द्रव्यमान से प्रदर्शित किया जाता है। मोलर द्रव्यमान को ग्राम प्रति मोल में व्यक्त करते हैं। एक ग्राम में व्यक्त मोलर द्रव्यमान संख्यात्मक रूप से परमाणु द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान या सूत्र द्रव्यमान, सही है। एग्जाम्पल, जल का मोलर द्रव्यमान 18.02, क्योंकि वहां पर अपन उसका क्या करते हैं, आणविक द्रव्यमान बोलते हैं। अगर द्रव्य का मान मोल में है तो उसका द्रव्यमान क्या होगा, मोलर द्रव्यमान। ध्यान से सुनो, यदि पदार्थ के कणों की संख्याओं को मोल में व्यक्त किया तो अब उसके भार को मोलर द्रव्यमान में व्यक्त करेंगे। NaCl का 58.5। नोट फटाफट, जिस प्रकार मोल संकल्पना में ग्राम परमाणु अभी मैंने बताया था आयंस में व्यक्त करते हैं तो उसके द्रव्यमान को मोलर द्रव्यमान में व्यक्त किया जाता है। बात समझ में आ गई होगी। आप फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको टॉपिक क्लियर हो जाए। मेरे प्यारे बच्चों, आपको नोट्स ऐसे ही बनाने हैं जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, टॉपिक टू टॉपिक को रिलेट करते हुए, इधर उधर नहीं, तभी समझ में आएगा मेरे प्यारे बच्चों को। ओके, चलते हैं आगे। अब करेंगे हम क्या जी, प्रैक्टिस करेंगे। हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस करेंगे ना, जरूरी है, बिना प्रैक्टिस कुछ नहीं होता, क्योंकि जितना पढ़ा यदि उसको गुनना है, उसको मजबूत बनाना है, तो उसका क्या करना पड़ेगा, उसको हमेशा प्रैक्टिस में लाना होगा। जितनी बार आप उसको रिवाइज करेंगे वो उतना स्ट्रांग कंटेंट आ जाएगा। ओके, तो चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या है जी, जरा ध्यान देंगे। 80 ग्राम NaOH की मोलों की संख्या ग्राम को मोल में क्या करें, ध्यान दो, सोचो क्या कर सकते हैं, क्या कर, फॉर्मूला याद है पीछे, मोल से ग्राम, यहां पर एरो इस तरह था, ग्राम से मोल क्या करना पड़ता है, भाग, और मोल से ग्राम गुणा, याद है? फटाफट देखो पीछे वाले पेज में आपने जो बनाया ड्राइंग अभी, फटाफट फटाफट देख लिया। तो अपन कैसे इसको व्यक्त कर सकते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताएंगे सब कमेंट में फटाफट, जल्दी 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 जल्दी। ओके, जल्दी बताओ जी, जल्दी बताओ क्या हाल है, फटाफट। चलो कर दिया, ठीक है। तो फिर देखो जरा कैसे। सबसे पहले क्या, कितना वेट, कितना? 80। कणों की संख्या, मोलों की संख्या तो पूछी है ना, निकालनी है। अब अपने को क्या क्या चाहिए? NaOH का क्या मोलर द्रव्यमान, या यूं कहूं अणुभार, क्योंकि ग्राम में मात्रा को जब मोल में कन्वर्ट किया जाता है तो क्या किया जाता है? भाग दिया जाता है। हाँ या ना? बोलो जल्दी, समझ आया कि नहीं? आ गया याद? देखो जी देखो, यही तो था। अस्सी बट्टा चालीस ग्राम में मात्रा में उसके अणुभार का क्या दे दो? भाग। तो ग्राम में मात्रा किसमें कन्वर्ट हो जाती है? मोलों में। कितने मोल आंसर? 2 मोल्स। फटाफट स्क्रीनशॉट मारो, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। चलो बच्चों, अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक पर, जो कि क्या है आपका आज का टॉपिक अगला, प्रतिशत संगठन, राइट। अपन ने पीछे टॉपिक्स पढ़ लिए हैं, वो समझ में आ रहे हैं तो फटाफट लाइक और कमेंट करते रहें, ठीक है बच्चों। तो प्रतिशत संगठन क्या होता है? प्रतिशत शब्द हमने बहुत, जैसे सिक्स क्लास सेवन क्लास आए वहीं से शुरू कर दिया था सुनना, है ना। तो अब प्रतिशत का मतलब समझ में आ गया कि 100 से गुणा हो जाता है तो प्रतिशत में आ जाता है, राइट। प्रतिशत संगठन का मतलब क्या होता है? तो प्रतिशत संगठन मतलब होता है कि कोई भी अपने पास यौगिक है, कि अपन तो केमिस्ट्री में बात करेंगे ना भाई ऑब्वियसली, तो अपने पास कोई यौगिक है, उसमें तत्व जो उपस्थित है उसकी कितनी प्रतिशत मात्रा उस यौगिक में उपस्थित है, तो वही उस तत्व का प्रतिशत संगठन कहलाता है, राइट। अपन इसको एग्जाम्पल से भी समझेंगे, अभी देखेंगे कैसे कैसे अपन इसका प्रतिशत संगठन किसी भी यौगिक का कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो फटाफट देखो कि परिभाषा क्या कह रही है। परिभाषा कह रही है कि किसी यौगिक में उपस्थित क्या भाई, किसी यौगिक में उपस्थित तत्वों की प्रतिशत मात्रा को प्रतिशत संगठन कहते हैं, राइट। प्रतिशत संगठन कहते हैं। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो प्रतिशत संगठन जब लिखा जाता है तो उसका फॉर्मूला कैसे लिखते हैं, है ना, वो पता होगा तभी तो निकालोगे। तो सूत्र क्या कहता है आपका? सूत्र कुछ इस प्रकार है, वो ये कह रहा है कि कोई भी यौगिक में उपस्थित तत्व का द्रव्यमान और यौगिक का मोलर द्रव्यमान। अब मैम हमें कैसे पता चलेगा कि कैसे? मैं एक एग्जांपल आपके सब्जेक्ट का ही ले रही हूँ। जैसे अपन बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं ना, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या मैथ्स और हिंदी और इंग्लिश पढ़ते हैं ना, तो पांचों सब्जेक्ट जैसे कि सौ सौ मार्क्स के हो गए, 500 ये हो गए, 500 नंबर ये हो गए, हो गए। उसमें से फिजिक्स में नंबर आए अपने पास 100 में से 80 नंबर आ गए, 80 नंबर आए, तो प्रतिशत बताओ। तो अपन क्या करेंगे, फिजिक्स या केमिस्ट्री या हिंदी या इंग्लिश, जिसके भी नंबर की प्रतिशतता देखनी है इंडिविजुअल, तब क्या करते हैं कि उस सब्जेक्ट के नंबर, टोटल नंबर इंटू 100 क्या आ जाता है अपने पास, उसका प्रतिशत आ जाता है, राइट? कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो हम कैसे इसको एक एग्जांपल से मैं बताती हूँ। जैसे बच्चों अपने पास क्या है, अपने पास H2O है, है ना, सबसे इजी एग्जाम्पल वही है, है ना, जिसको आप फटाफट समझ सकते हैं और आपको जल्दी समझ में भी आ जाता है। जैसे अपने पास कह दिया H2O है, राइट, और कहा कि इसमें हाइड्रोजन जो है उसकी प्रतिशत मात्रा बताओ। तो सबसे पहले क्या, अपने को H2O का अणुभार पता होना चाहिए। हमें पता है कितना है, 18 है। अब उसमें हाइड्रोजन का भार कितना है, हाइड्रोजन एक तो उसका तो एक ही भार होता है, लेकिन कितने हाइड्रोजन यहाँ पर, दो हाइड्रोजन है तो उसका भार कितना होगा, दो। ठीक, ये हो गया हाइड्रोजन का भार यानी यौगिक में उपस्थित तत्व का द्रव्यमान, और ये हो गया यौगिक का मोलर द्रव्यमान, राइट। और हमें किससे मल्टीप्लाई कर देना चाहिए उसको, 100 से, तो क्या आ जाती है, उसकी प्रतिशतता आ जाती है। बात समझ में आई या नहीं? तो अपन क्या लिखेंगे, दो बट्टे अट्ठारह इंटू हंड्रेड। हाँ या ना बोलो जल्दी। सौ बट्टा नौ, इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट। बात समझ में आई या नहीं? बात क्लियर हुई या नहीं? फटाफट कमेंट में लिखेंगे, फटाफट जल्दी जल्दी। ओके बच्चों, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करते जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कभी करके जाएं, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे नेक्स्ट अपन क्या पढ़ेंगे बच्चों? अपन पढ़ेंगे अपना बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, लेकिन उस तक कैसे आएंगे, उसका नाम क्या है, हम उस तक कैसे पहुंच सकते हैं, राइट। तो अपन पढ़ेंगे मूलानुपाती सूत्र, जो क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेकिन उससे पहले अपने को ये पता होना चाहिए सूत्र क्या होता है, फिर सूत्र से संरचना सूत्र, फिर अणुसूत्र, देन मूलानुपाती सूत्र। तो अपन जाएंगे इस तरह से स्टेप बाय स्टेप, फटाफट, ज्यादा समय कंज्यूम नहीं करना, फटाफट करते हैं, ठीक है। तो सूत्र क्या होता है? कोई भी फॉर्मूला है उसको प्रतीक जो होता है उसके प्रतीकों द्वारा व्यक्त करना। किसी भी फॉर्मूले में प्रतीक चिन्ह लिखे जाते हैं ना, उसको जब व्यक्त करते हैं तो वो उसका क्या कहलाता है? सूत्र, राइट। अब सूत्र की परिभाषा हो जाएगी, फिर उसके संरचना सूत्र, फिर आणविक और देन मूलानुपाती सूत्र विद इन टू मिनट। जल्दी देखो सूत्र क्या होता है। तो सूत्र प्रतीकों का वह समूह जिसमें किसी पदार्थ के एक अणु को क्या किया जाता है, दर्शाता है, सूत्र कहलाता है। जैसे H two O, right, calcium carbonate और सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह क्या, सुक्रोज, राइट। ये हो गया। अब चलते हैं आगे, अगला क्या है, संरचना। अच्छा अच्छा, स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो ले लो, ले लो, जल्दी करो, जल्दी, फटाफट फटाफट। ओके ओके ओके, ले लिया जी, ओके डन। चलो जी आगे। संरचना सूत्र क्या होता है? जो भी प्रतीक है उसके अंदर जितने भी तत्व रखे गए हैं वो तत्व जब परस्पर बॉन्ड बनाकर सामने रिप्रेजेंट हो रहा है तो वो उसका संरचना सूत्र है। संरचना सूत्र को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देखो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब आप सोच रहे होंगे मैम ये तो थ्योरी है, आप ये क्यों पढ़ा रहे हैं? बेटा पता है जब चीजों के बेसिक्स क्लियर होते हैं तभी चीजें जो इंपॉर्टेंट होती है वो समझ में आती है। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए तभी बात समझ में आती है। तो किसी यौगिक का वह रासायनिक सूत्र जो उसमें उपस्थित विभिन्न परमाणुओं की व्यवस्था को दर्शाता है, संरचना या रचना, रचनात्मक सूत्र कहलाता है। जैसे हाइड्रोजन परऑक्साइड जिसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ टू, जिसे हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, हम करते हैं H single bond O single bond O single bond H, H O O H, that is hydrogen peroxide. Okay, बात समझ में आ गई होगी। अब देखो, अब अपन क्या पढ़ेंगे, अणुसूत्र। अणुसूत्र क्या होता है? किसी भी यौगिक में उपस्थित तत्वों को सम्मिलित रूप से एक साथ जब रखा जाता है, कोई भी यौगिक में जो तत्व हैं उनको एक साथ जब रखा जाता है उनकी संख्या के समूह के साथ एक साथ यदि रखा गया है तो हम उसे कहते हैं अणुसूत्र। जैसे हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, लेकिन साथ में रखा तो एच टू ओ, राइट। तो अपन इस तरह से उसको व्यक्त कर सकते हैं। Okay done.
अब चलते हैं आगे। आगे क्या कहा जा रहा है? आगे कहा जा रहा है क्या कि इसकी परिभाषा कह रही है किसी यौगिक का वह सूत्र जो उसके एक अणु में उपस्थित विभिन्न परमाणुओं की वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है। H2O में हाइड्रोजन दो है, ऑक्सीजन एक है, राइट। बात क्लियर हो गई। चलते हैं आगे। तो हाइड्रोजन परऑक्साइड H2O2, इसी प्रकार ग्लूकोज का O C six H twelve O six होता है। डन, क्लियर क्लियर। फटाफट स्क्रीनशॉट लो बच्चों, जल्दी करो, अच्छे से समझ में आ जाए ताकि आपको वैसे ये चीजें अगर समझ में आ गई तो मूलानुपाती सूत्र बड़ा ही इजी है। ओके, तो जल्दी से चलते हैं आगे। अब अपना मेन टॉपिक जो है वो है मूलानुपाती सूत्र क्या होता है। बहुत इजी है, जरा ध्यान से सुनो। बहुत बहुत बड़े बड़े फॉर्मूलेज होते हैं, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, अभी सुक्रोज का देखा ही था, C six H twelve O six glucose का होता ही है, C A C O three calcium carbonate, ऐसे बहुत बड़े बड़े सूत्र तो हैं, लेकिन अगर इनको सरल रूप में व्यक्त कर दिया जाए, अगर ऐसा कोई अपने पास ऐसा कोई सूत्र हो जिसे हम इसे सरल रूप में व्यक्त कर दें, हमें इतने बड़े बड़े फॉर्मूले याद ना करना पड़े, तो उसके लिए वैज्ञानिकों ने रिसर्च करके क्या दिया, एक नया थ्योरम रिप्रेजेंट किया और सूत्र का नाम बताया मूलानुपाती सूत्र। बात समझ में आई? यानी किसी भी रासायनिक यौगिक के सूत्र को सरल रूप में व्यक्त करना ही क्या कहलाता है, मूलानुपाता, मूलानुपाती सूत्र कहलाता है, जिसका परिभाषा कुछ इस प्रकार है। परिभाषा कह रही है किसी यौगिक का वह सरल सूत्र जो उस यौगिक के अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणु की संख्या अर्थात परमाणु के सफलतम पूर्ण संख्या को व्यक्त करता है, उसे मूलानुपाती सूत्र कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई है तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें ताकि बात क्लियर हो जाए। अब क्या बात, अब अगला पॉइंट क्या, अब ये क्या कह रहा है, प्रतिशत संगठन टॉपिक था, उसमें अपन ने पढ़ा सूत्र के बारे में। सूत्र क्या होता है अपन ने देखा कि संख्या सूत्र को प्रतीक के रूप में व्यक्त करना सूत्र कहलाता है, किसी भी युग के को प्रतीक द्वारा व्यक्त करना। उसके बाद अणुसूत्र देखा, संरचना सूत्र देखा। अब प्रतिशत संगठन किसी यौगिक में उपस्थित तत्व का आपके पास है, तो हम क्या ज्ञात कर सकते हैं, हम क्या उसका सरल रूप बना सकते हैं? यस यस यस, हम वो कर सकते हैं। और हमें उसका सरलतम रूप जब ज्ञात हो जाता है तो वो मेथड हम कहते हैं मूलानुपाती सूत्र। बच्चों एक बात और, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको थ्योरी के साथ साथ लिख लेना, इसके नोट्स बना लेना। ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन कंफर्म आता है एग्जाम में। ओके डन। तो सबसे पहले अपन मूलानुपाती सूत्र प्रतिशत संगठन से कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो अपने पास यौगिक की जो संरचना है के आधार पर सभी उसका मूलानुपाती सूत्र ज्ञात किया जा सकता है। इसके लिए निम्नलिखित पद प्रयुक्त हैं, राइट। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है जरा देखो बच्चों, सबसे पहले क्या करना है, मूलानुपाती सूत्र के लिए आपको कोई भी क्वेश्चन दिया जाएगा, उसमें उसकी प्रतिशत मात्रा दी जाएगी, तो आपको उस यौगिक का सूत्र पता हो, अगर सूत्र दिया हुआ तो अच्छी बात है, नहीं है तो आपको वो सूत्र पता होना चाहिए, राइट। उसके बाद उसमें जो तत्व हैं उन तत्वों में का क्या लिखना है, प्रतिशत जो एक क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। वो प्रतिशत के अंदर कोई भी तत्व, जैसे एग्जाम्पल मैं बोल रही हूँ, ध्यान देना, हाइड्रोजन है और कहा कि इसका पांच प्रतिशत इस सूत्र में है, तो आप क्या करेंगे, पांच प्रतिशत में एक का भाग देंगे। एक का क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन का परमाणु भार कितना होता है, एक, राइट। तो पहला नियम समझ में आया, प्रतिशत में उस तत्व की जितनी प्रतिशत मात्रा है उसी में उसके अणुभार का भाग दो। फटाफट देखो, प्रत्येक तत्व की प्रतिशतता में क्या करो, उसके परमाणु भार द्वारा भाग दिया, जिससे प्रत्येक तत्व की मोल संख्या प्राप्त हो जाती है। परमाणु भार का भाग दे दिया, सबसे इंपॉर्टेंट। सेकंड कहता है कि जब परमाणु भार का भाग दे दिया उसके बाद आपके पास जो भी रिजल्ट आया, ठीक है, जैसे आपके पास तीन तत्व हैं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, उन तीनों तत्वों के जो मान आए वो रिजल्ट में सबसे कम रिजल्ट किसके आए, यानी मान लो किसी का तीन, किसी का दो, किसी का एक आ गया, तो सबसे कम कितना, एक, तो उस एक का तीन में भी भाग दो, दो में भी दो और एक में हो जाएगा, राइट। टेंशन मत लो कि मैम आप तो बोल के बता रही हो, मैं इसका एग्जाम्पल प्रॉपर तरीके से कराऊंगी, इसलिए ध्यान से सुनो। पहले प्रतिशत में अणुभार का भाग, दूसरा जो रिजल्ट आया उसमें सबसे कम वाले का तीनों में भाग दे दो, उसके बाद लास्ट में क्या करना है, जैसे ही भाग दिया जो रिजल्ट आपने आया वही रिजल्ट आपको उन तत्वों के पास में लिखने हैं। जैसे कार्बन का एक आया, हाइड्रोजन का दो आया, नाइट्रोजन का एक आया, तो कार्बन के पास में एक, नाइट्रोजन के पास में दो, इस तरह से लिखकर उसका सूत्र बनेगा। वो सूत्र क्या कहलाएगा, मूलानुपाती सूत्र। देखो यहाँ पर वही लिखा गया है जो मैंने समझाया है। सभी संख्याओं को इनमें से सबसे छोटी संख्या द्वारा पुनः भाग दिया जाता है, इससे मोल संख्या सरल अनुपात प्राप्त होता है। तत्व के प्रतीकों को पास पास लिखकर उनके सरल अनुपात को उनके नीचे दाहिनी ओर लिखकर मूलानुपाती सूत्र प्राप्त होता है। अतः यौगिक का मूलानुपाती सूत्र ज्ञात करने के लिए भारात्मक संगठन तथा उसमें उपस्थित तत्वों के विषय में ज्ञात होना चाहिए। राइट, शायद बात समझ में आ गई है, इसीलिए सब बच्चे यस मैम लिख रहे हैं। वेरी गुड मेरे बच्चों, वेरी गुड। तो अब चलते हैं अपन आगे, अणुसूत्र कैसे निकाला जाएगा। तो अणुसूत्र में ज्यादा टेंशन नहीं, जो मूलानुपाती सूत्र है उसके अंदर अपने को क्या करना है, मूलानुपाती सूत्र और गुणा एन, जिसके अंदर मूलानुपाती जो सूत्र आया है उसका ही क्या आपको निकालना है, मोलर द्रव्यमान। जो भी आपका अणुभार हो क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, अगर नहीं दिया है तो उस यौगिक का अणुभार निकाल लेना बेटा, निकाल कर उसमें मूलानुपाती सूत्र जो आपने निकाला है सरलतम रूप में उसके अणुभार का, उसके मोलर द्रव्यमान का भाग दे देना। कैसे देंगे, आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार। यौगिक के अणुसूत्र और मूलानुपाती सूत्र परस्पर निम्नलिखित प्रकार संबंधित हैं। मूलानुपाती सूत्र इंटू एन, यानी क्या, एन का मतलब क्या, एन का मतलब अणुभार में मूलानुपाती सूत्र के भार का क्या कर दो, भाग दे देना चाहिए। तो बात क्लियर, ये पूरी थ्योरी एक एग्जाम्पल में क्लियर हो जाएगी, इसलिए बने रहो, एग्जाम्पल का इंतजार करो, अच्छे समझ में आएगा। तो मूलानुपाती सूत्र भार, मूलानुपाती सूत्र द्वारा प्रदर्शित सभी परमाणुओं के परमाणु भारों का योग, ये तो मैंने बता दिया है, आपको बात समझ में आ गई है। तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लें ताकि बात क्लियर हो जाए जल्दी से जल्दी। डन, ओके। अब एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, एक अकार्बनिक यौगिक क्या है मेरे बच्चों, एक अकार्बनिक यौगिक में इतना प्रतिशत पोटेशियम, इतना प्रतिशत कार्बन और इतना प्रतिशत ऑक्सीजन है, यानी पोटेशियम इतना क्या है कार्बन और इतना क्या है ऑक्सीजन, राइट। तो इसका मोलर द्रव्यमान जैसे मैंने कहा था या तो दिया हुआ होगा या आपको निकालना है, तो दिया हुआ है, वेल एंड गुड। इसका अनुपात, मूलानुपाती सूत्र तथा आणविक सूत्र ज्ञात कीजिए, क्या होगा। तो देखो जरा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है, ध्यान दो। सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन में दिया था उसमें क्या क्या थे, पोटेशियम था, कार्बन था, ऑक्सीजन था, राइट था ना, ये थे। तो अब अपने पास क्या आया, तत्व का प्रतिशत दिया हुआ है छप्पन, ठीक। सेकंड क्या करना है, उस तत्व का प्रतिशत में क्या करना। दूसरी बात, परमाणु द्रव्यमान पता है 39, 12 और 16, क्लियर है ये तो। अब आपेक्षिक संख्या में ज्ञात करना है तो क्या करना, इसके अंदर इसका क्या करना है, भाग देना है। देखो दिया हुआ है ना, यही तो बात हुई थी कि प्रतिशत मात्रा में उसी तत्व के द्रव्यमान का, परमाणु द्रव्यमान का क्या कर दो, भाग देना। भाग देने से बात क्लियर हो जाएगी, ये हो गई। अब यहाँ देखो सबसे कम कौन सा अंक है, यही तो है, सबसे छोटी संख्या है ना भाग देने पर जो आई है, ये सबसे छोटी संख्या का इसमें भी भाग दो, इसमें खुद में भी दो और यहाँ भी दे दो। दे दिया तो देखो जरा दे रहे हैं क्या, ये रहे, दे रहे हैं ना तीनों में भाग। Well and good, very good, very good. तो आंसर आया 2 1 3, राइट। अब ये जो मान संख्या आपको प्राप्त हुई है, इस संख्या को इन तत्वों के समीप में लिख दो। पोटेशियम के पास में कितना लिखा जाएगा, 2, राइट। पोटेशियम के पास में कितना लिखा जाएगा, 2। कार्बन के पास में कितना लिखा जाएगा, 1, और ऑक्सीजन के पास में कितना लिखा जाएगा, 3, राइट। हम इसको कैसे लिख सकते हैं, K two C O three, yes और नो। बात समझ में आई या नहीं? ध्यान से देखो, ध्यान से, ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके डन, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें, आगे चलते हैं। ये देखो, अब ज्ञात करना है जो सूत्र आपके पास सरलतम रूप में था वो था मूलानुपाती सूत्र, राइट। ये बात समझ में आ गई। अब ज्ञात करना है मूलानुपाती सूत्र से क्या अणुसूत्र ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे, अपने पास मूलानुपाती सूत्र तो ये आ गया, मूलानुपाती सूत्र का द्रव्यमान ये रहा। अब अपने को देखना है कि मूलानुपाती सूत्र से जब अणुसूत्र ज्ञात करते हैं तो अपन क्या करते हैं, क्या लिखते हैं कि मूलानुपाती सूत्र से अणुसूत्र जब ज्ञात करते हैं तो अपन लिखते हैं मूलानुपाती सूत्र, सूत्र गुणा एन, राइट, यही लिखते हैं। तो एन की वैल्यू ये रही, मोलर द्रव्यमान बट्टा भाग में क्या लिख दो, मूलानुपाती सूत्र का द्रव्यमान। मोलर द्रव्यमान क्या राजा, 138। मूलानुपाती सूत्र का द्रव्यमान कितना मेरे बच्चों, 138।
138, ये भी 138, भाग दिया तो एक, तो यौगिक का आणविक सूत्र और या अणुसूत्र क्या आया? K two C O three into one, K two C O three, दोनों इक्वल आ गए। के टू सी ओ थ्री किसका है? किसका है? मूलानुपाती सूत्र, पोटेशियम कार्बोनेट का अणुसूत्र या आणविक सूत्र और मूलानुपाती सूत्र दोनों इक्वल हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक करते जाइए और कमेंट में यस मैम लिखते जाइए। वेरी गुड बच्चों, तो ये हो गया आपका मूलानुपाती सूत्र का टॉपिक क्लियर। ये एग्जाम में आने वाला है, कंफर्म कंफर्म आने वाला है, तो जल्दी से इसको अच्छे से नोट कीजिए और जैसे मैंने कराया ऐसे ही एग्जाम में करके आना है। तीन मार्क्स कोई भी नहीं, कोई भी नहीं रोक सकता है लेने से, राइट। ओके, चलते हैं आगे। अगला अपना टॉपिक है रस समीकरण मिति। ये टॉपिक जो है आपका रस समीकरण मिति का, ये टॉपिक थोड़ा सा छोटा सा है, जरा मतलब यूं नहीं कि भी हाँ अपने को बस आना चाहिए, ये टॉपिक है, ये अपने को पता होना चाहिए, इसलिए मैं फटाफट डिस्क्राइब कर देती हूँ। रस समीकरण मिति का मतलब क्या होता है? कोई भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक और उत्पाद जब बनता है तो उसको संतुलित करने के लिए जो भी मात्राएं उनके आगे लिखी जाती है वही मात्राएं रस समीकरण मितीय गुणांक और उस अभिक्रिया को, या यूं कहूं संतुलित रासायनिक अभिक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, रस समीकरण मिति कहते हैं। किसे कहते हैं? संतुलित रासायनिक समीकरण को। और क्यों कहते हैं? क्योंकि उसके आगे जो गुणांक लिखे जाते हैं वो उसे संतुलित करते हैं, राइट। उन्हें रस समीकरण मिति गुणांक कहते हैं। Okay done. इसकी परिभाषा आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। रस समीकरण मिति या तत्वानुपातिकी रासायनिकी का वह उपक्षेत्र है जिसके अंतर्गत रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों तथा उनके उत्पादों के द्रव्यमान और आयतनों का परिकलन किया जाता है, राइट। इतनी परिभाषा याद नहीं हो पर सिस्टमेटिक याद होनी चाहिए। तो अपन इसको सिंपल शब्दों में लिख सकते हैं, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया जो संतुलित होती है, संतुलित रासायनिक समीकरण को हम रस समीकरण मिति और उनके आगे लिखे जाने वालों को रस समीकरण मिति गुणांक कहते हैं, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें, आगे चलते हैं अगला टॉपिक, राइट। फटाफट वही चीजें ज्यादा समय उसी में कंज्यूम करें जो इम्पोर्टेंट है, राइट। समय को बर्बाद ना करें बच्चों, जो समय आपके पास है वो बहुत कीमती है, जो समय गुजर जाता है वो कभी लौट कर नहीं आता, इसलिए समय का उपयोग करें। ओके, तो चलिए रासायनिक अभिक्रियाओं में सीमांत अभिकर्मक का क्या मतलब है।
सीमांत का मतलब होता है किसी की सीमा तय कर देना, राइट। यानी कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया है उसमें कोई अभिकारक उत्पाद में बदल रहा है, लेकिन अभिकारक समय से पहले ही खत्म हो जाता है, यानी अभिक्रिया वहीं पर रुक जाती है। तो वो अभिकारक जो अभिक्रिया में पहले खत्म होता है वो अभिक्रिया समापन का कारण बन जाता है। जो कारण बन गया वही सीमांत अभिकर्मक हो गया। बच्चों किसे कहते हैं? रासायनिक अभिक्रिया में वे अभिकारक जो समय से पहले या रासायनिक अभिक्रिया पूर्ण होने से पहले ही खत्म हो जाते हैं उन्हें सीमांत अभिकर्मक कहते हैं, जिसकी परिभाषा कुछ यूं है। कई बार रासायनिक अभिक्रियाएं जो होती हैं उनमें अभिकारक उतनी मात्रा में उपस्थित नहीं हो रहता जितनी मात्रा संतुलित अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक है। ऐसी परिस्थिति में एक अभिकारक की मात्रा दूसरे अभिकारक की मात्राओं से अधिक होती है, अतः वह अभिकारक अभिकर्मक जो अभिक्रियाओं में प्रस्तुत हो जाते हैं तथा उत्पाद की मात्रा को सीमित करते हैं, सीमांत अभिकर्मक कहलाते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। कई बारी क्या होता है कि हम रासायनिक अभिक्रिया लिख रहे होते हैं, हमें पता ही नहीं होता है कि रिएक्शन क्या कहना चाह रही है। इसलिए ध्यान दो, लैब में भी 12वीं और 11वीं के बच्चे लैब में भी काम करते हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि रासायनिक अभिक्रियाओं में सीमांत अभिकर्मक का बहुत बड़ा रोल है, इसीलिए इसको इम्पोर्टेंट भी कहा गया है। इससे क्वेश्चन भी आता है, मैं आपको अभी एग्जाम्पल करके दिखाऊंगी जो आपकी स्क्रीन पर है। देखो बच्चों, एक ग्राम मैग्नीशियम में क्या है, ऑक्सीजन को जलाने, ऑक्सीजन में जलाने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया में सीमांत अभिकर्मक की निम्न प्रकार गणना की जा सकती है, राइट। तो अब देखो, Mg plus O two is equal to two M G O. Magnesium कितना भार, 48 ग्राम मात्रा है, इसका 32, ठीक है, और यहाँ पर 80। अब 48 ग्राम मैग्नीशियम चाहिए और 32 ग्राम ऑक्सीजन, तब जाके टू एम जी ओ बनता है। लेकिन आप देख रहे हैं कि इन दोनों में ऑक्सीजन की मात्रा कम है, राइट। अगर ऑक्सीजन की मात्रा भी क्या होती, इतनी ही होती, तो क्या होता, वो प्रॉपर रूप से रिएक्शन संतुलित होकर संपन्न होती। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ऑक्सीजन की मात्रा कम रह गई।
यानी मैग्नीशियम जब जला रहे थे तो ऑक्सीजन पहले ही खत्म हो गई, थोड़ा ही जला बाकी रह गया मैग्नीशियम, तो क्या हुआ, रिएक्शन बीच में ही रह गई। जितना मैग्नीशियम ऑक्साइड चाहिए था उतना नहीं बना, तो ऑक्सीजन यहाँ क्या है, एक सीमांत अभिकर्मक है। डन, बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट में लिख दो। देखो 32 ग्राम ऑक्सीजन के साथ में 48 ग्राम चाहिए, लेकिन ऑक्सीजन इतने के साथ काम कर रहा है तो वास्तव में ऑक्सीजन की मात्रा इतनी ही हुई, इसलिए ऑक्सीजन की वास्तविक मात्रा ऑक्सीजन की अभिक्रिया में उपलब्ध मात्रा से कम है, अतः ऑक्सीजन अभिक्रिया में सीमांत अभिकर्मक है। क्या है बच्चों? सीमांत अभिकर्मक। ध्यान दो, ध्यान, जितनी मात्रा चाहिए उतनी मात्रा नहीं होने के कारण अभिक्रिया पहले ही रुक जाती है, पूर्ण होने से पहले ही से हम सीमांत अभिकर्मक कहते हैं। फटाफट स्क्रीनशॉट ले, देखो जल्दी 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 ले लिया जी, ओके डन। अब चलते हैं आगे, अपना लास्ट टॉपिक और लिस्ट में भी अंतिम ही है भाई ये, क्योंकि अपना चैप्टर खत्म होने वाला है बच्चों। तो फटाफट देखते हैं कि विलयन में अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होती है। तो कोई भी अपने पास सॉल्यूशन है, कोई भी विलयन है, ठीक है, उस विलयन में जब आप क्या करते हैं, विलायक और विलय, ये तो सबको पता है ना, एक विलयन में क्या होते हैं, दो प्रकार के घटक होते हैं, एक विलायक होता है, एक विलय होता है। विलायक और विलय जब दोनों मिल जाते हैं तो क्या एक सॉल्यूशन बन जाता है, करेक्ट। जब सॉल्यूशन बन गया तो सॉल्यूशन पर क्या-क्या चीजें डिपेंड करती हैं, विलय विलायक क्या क्या करते हैं कि विलयन प्रॉपर बनता है। तो वहां पर अपन देखते हैं कई चीजें होती हैं जो इफेक्टेड होती हैं, और वो क्या है, वो है आपके पास आपकी स्क्रीन पर पहला टॉपिक क्या होगा, द्रव्यमान प्रतिशतता। पहले द्रव्यमान प्रतिशतता, फिर मोलांश, फिर मोलरता और लास्ट में मोललता। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इनसे न्यूमेरिकल आता है कक्षा 11वीं में भी और NEET में भी, इसलिए अच्छे से इनको देखना है। इनके सूत्र लिखेंगे, इनकी परिभाषा और इनके एग्जाम्पल्स भी हम देखेंगे। तो चलते हैं, समय को ज्यादा नहीं गवाते हैं और अपना पहला टॉपिक द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशतता। बेटा एक बात जरूर ध्यान दो, द्रव्यमान द्रव्यमान प्रतिशतता है तो एक द्रव्यमान जो है वो सॉल्यूशन का बताएगा, विलयन का बताएगा, और दूसरा होगा वो विलय का बताएगा, राइट। यानी कि अपने पास विलय और विलायक दोनों होंगे, सॉल्यूशन बनेगा तो वो उसका जो मान हम निकालेंगे वो यदि आपके पास ठोस के रूप में है तो वहां पर हम बात करेंगे द्रव्यमान द्रव्यमान प्रतिशतता। ओके, तो चलते हैं, इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार है। क्या होगी भाई? एक कोई भी पदार्थ अपने पास हो, उस पदार्थ में विलय होगा, मैंने बता ही दिया है दो ही घटक होते हैं, तो किसी भी विलय के भार भागों की वह संख्या जो किसी विलयन के 100 भार भाग में उपस्थित है। कैसे समझेंगे परिभाषा को, कैसे समझेंगे? एक अपने पास पात्र है, उस पात्र में ये विलयन है। अब इस विलयन में हम परिभाषा कैसे बनाएं? तो कहा कि सॉल्यूशन के 100 भार भाग में विलय के कितने भाग है भाई, कितने भार भाग उपस्थित हैं, तो वही उस विलयन की क्या कहलाएगी, द्रव्यमान द्रव्यमान प्रतिशतता कहलाती है। शायद बात समझ में आ गई है, इसलिए फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी। और अब चलते हैं अपन सूत्र की और आपका सूत्र कुछ इस प्रकार है। क्या कह रहा है सूत्र, क्या कह रहा है? प्रतिशतता है तो इंटू हंड्रेड। द्रव्यमान प्रतिशतता कैसे निकालते हैं? कोई भी अवयव का द्रव्यमान, विलयन का द्रव्यमान इंटू हंड्रेड। प्रतिशत आया तो हंड्रेड तो लगना बनता है भाई, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना, कोई भी <clears throat> डाउट नहीं है। तो सूत्र अच्छे से याद रखो। सूत्र में हमेशा किसी भी एक अवयव का सॉल्यूशन में कोई भी घटक हो ए बी सी, तो आपको ए का यदि प्रतिशत द्रव्यमान निकालना है तो ए का भार लिखना बटा A plus B plus C का कुल भार लिखना इंटू हंड्रेड, देन कॉल क्या, द्रव्यमान प्रतिशतता। ओके डन। तो ये हो गया प्रतिशत द्रव्यमान का सूत्र। अपन बहुत सारे ऐसे कर सकते हैं कि अपने पास क्या है, पांच ग्राम NaCl है जो कितने में घुला है, पाँच सौ में घुला है, तो बताओ इसकी प्रतिशत मात्रा कितनी होगी। तो आप लिख सकते हैं ना, जैसे पांच ग्राम अपने पास क्या है भाई, पांच ग्राम क्या है बच्चों, अभी मैं फटाफट बता देती हूँ ताकि आपको बात समझ में आ जाए। एग्जाम्पल तो जरूरी है ना, वरना कहेंगे मैम हमें एग्जाम्पल नहीं बताया। आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि पांच ग्राम NaCl, ठीक है, कितने में डिसॉल्व है, पाँच सौ ग्राम में। तो बताओ इसके क्या द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशतता बताओ। तो अपन कैसे निकालेंगे? कुछ नहीं करना, अपने पास क्या है, नमक कितना है 5, और वो कितने में घुला हुआ है 500 में, तो ये 500 लिख दिया इंटू 100, ये, ये गया और यहाँ से एक कितना आया 1। हाँ या ना, बात क्लियर हो गई होगी। डन मेरे प्यारे बच्चों, बात क्लियर हुई या नहीं? इसलिए अपन इस तरह से कोई भी आंसर किसी का भी प्रतिशत द्रव्यमान निकाल सकते हैं। ओके, ये तो एक एग्जाम्पल था वो जो देना जरूरी था, इसलिए मैंने आपको समझा दिया। ओके डन, चले भाई आगे चलते हैं। आगे क्या है? आगे आगे है आपका मोल अंश। अंश मतलब क्या? एक टुकड़ा, छोटा सा भाग किसी का भी है ना, उसे मोल अंश कहते हैं। इसे हम लोग परिभाषा में क्या लिखते हैं कि कोई भी यौगिक में यदि मोल अंश ज्ञात करना है किसी तत्व का, तो उस तत्व का क्या, उस तत्व की मोल की संख्या बटा उसमें उपस्थित टोटल जितने भी तत्व हैं उन सब के मोलों की संख्याओं का योग क्या कहलाएगा, उस तत्व का मोल अंश कहलाता है। राइट? कैसे? आप एक यदि पात्र लें और उसके अंदर आपने एक विलयन डाला हुआ जिसमें बेटा ए बी है, घटक बी, घटक डी, घटक सी, चार घटक ले लिए और कहा कि बताइए ए का मोल अंश कितना होगा। तो मोल अंश के लिए हमेशा एक्स यूज करते हैं और मोलों की संख्या के लिए हमेशा एन यूज करते हैं। एक्स किसके लिए? मोल अंश के लिए। मोल अंश के लिए मेरे प्यारे बच्चों क्या यूज करते हैं? मोल अंश के लिए एक्स, और मोलों की संख्या के लिए क्या करते हैं बच्चों? मोलों की संख्या के लिए स्मॉल एन यूज किया जाता है। राइट? तो एक पात्र में ए बी सी डी चार घटक ले लिए, तो कहा कि ए का मोल अंश बताओ। तो ए का मोल अंश मतलब क्या ज्ञात करना है? एक्स ए। तो क्या करना पड़ेगा? तो हम लिखते हैं मोलों की संख्या किसकी? एन ए की, बट्टे में क्या लिखोगे? टोटल विलयन में उपस्थित मोलों की संख्या N A plus N B plus N C plus N D. ये क्या आ गई बच्चों? ये आ गई आपके ए के मोल अंश किसी विलयन में उपस्थित ए बी सी डी जो घटक हैं उसमें केवल ए का मोल अंश कैसे ज्ञात करते हैं? इस प्रकार ज्ञात करते हैं। बात समझ में आ गई होगी, आ गई ना? फटाफट जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो ताकि बात समझ में आ जाए। थ्योरी तो हम पढ़ते ही हैं, बुक्स में भी बहुत लिखी है, बट प्रैक्टिकल कैसे समझ में आएगा वो जरूरी है, इसलिए ये जरूरी है आपको पता होना, इसलिए अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लें। मैं एक बार रीडिंग लगा लेती हूँ, ये क्या लिखा है। किसी घटक के मोलों की संख्या और विलयन में उपस्थित कुल मोलों की संख्याओं के अनुपात को मोल अंश कहते हैं। माना एक विलयन में दो घटक ए और बी है तो मोलों की संख्या तो क्या होगी मेरे बच्चों? एन ए एन बी था मोल अंश एक्स ए एक्स बी होता है, राइट। मेरे प्यारे बच्चों को बातें समझ में आ रही है, वेरी गुड वेरी गुड। ऐसे ही जुड़ते रहिए, ऐसे ही बने रहिए लास्ट तक ताकि आपको सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाए। आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब क्या ज्ञात करनी है राजा? मोलरता। मोलरता क्या बेटा, ध्यान दो। मोलरता का मतलब होता है कोई भी पदार्थ है, विलयन है ना, उनकी अभिक्रियाएं पढ़ रहे हैं ना आप, तो उसमें विलय और विलायक की मात्राएं कितनी हैं, मात्रा मतलब सांद्रता कितनी है। कई बार सुना होगा ना कि अपन ने पानी ली, उसमें चीनी डाली, यदि चीनी बहुत ज्यादा डाल दी तो उसकी सांद्रता में वो संख्या बढ़ गई, उसकी मात्रा बढ़ गई, तो वो सांद्र विलयन हो गया। पानी में चीनी कम है तो वो तनु विलयन हो गया। पढ़ा है ना तनु और सांद्र, पता है ना? नहीं है तो मैंने भी बता दिया। जिनमें विलय की मात्रा कम तो तनु, विलय की मात्रा ज्यादा तो वो सांद्र विलयन कहलाते हैं, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो मोलरता की परिभाषा कैसे याद होगी, जरा ध्यान दें। अभी परिभाषा बनाना सिखाते हैं। आपको एक पात्र लेना है जिसके अंदर अपने को क्या लेना है, एक लीटर, एक लीटर विलयन लेना है, ले लिया, और उसके अंदर आपको विलय डालना है। जितना भी डालो, जितना भी डालो, जितना भी विलय आप डालेंगे वो संख्या उस विलयन की क्या कहलाएगी, मोलरता कहलाती है। यानी एक लीटर विलयन में उपस्थित विलय के मोलों की, की संख्या क्या कहलाती है, विलय मोलरता कहलाती है। परिभाषा समझ में आ गई सबको? फटाफट देखें जल्दी से बच्चे, फटाफट देखेंगे कि आपको ये बात समझ में आई है या नहीं। क्लियर हो गया जल्दी से? ओके, अब परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। किसी एक लीटर विलयन में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या उस विलयन की मोलरता कहलाती। आ गई ना, अपने को याद ही नहीं करना पड़ा। अरे वाह, ये तो इजी है, है ना इजी? बिल्कुल जी बिल्कुल, बिल्कुल इजी है। चलते हैं आगे, ये परिभाषा क्लियर हो गई। अब इसका सूत्र देखते हैं कि सूत्र क्या है। मोलरता विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में। अगर बच्चों इस लीटर की जगह एमएल दिया हुआ हो तो आप यहाँ पर क्या कर देना, हजार से गुणा। कब? जब क्या हो, एमएल दिया हो। देखो मैंने कैसे घुमा के लिख दिया ना, अरे वाह। तो एमएल हो तब यहाँ हजार लगेगा, अगर एमएल नहीं तो हजार भी नहीं। ओके डन, बात क्लियर हो। कई बच्चे पूछते हैं मैम ये हजार कहाँ से आया? अरे लीटर में व्यक्त करना है ना, लीटर में नहीं है एमएल में है, तो एक लीटर में क्या होते हैं, हजार एमएल होते हैं बच्चों। ठीक है, कई बार आपको कंफ्यूजन हो जाता है, डोंट वरी, कंफ्यूजन होगा तभी तो पढ़ने की इच्छा होगी, एक चाह होगी कि हम पढ़ें। क्वेश्चन आना दिमाग में जरूरी है। जिस बच्चे के क्वेश्चन आना शुरू हो गए दिमाग में, इसका मतलब उसका पढ़ाई में भी मन लग रहा है। ओके, और आप बताते हैं कि मोलरता का मात्रक क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? मोल प्रति लीटर। सही है, एक लीटर में मोलों की संख्या किसके? विलेय के। डन। अब चलते हैं आगे। ये फटाफट स्क्रीनशॉट लो जल्दी जल्दी जल्दी। अभी बोलोगे मैम आप तो जल्दी से बता दिए हैं, हम लोगों का स्क्रीनशॉट तो लेने ही नहीं दिया, अभी ले लो। ओके डन। ओके चलते हैं आगे। अब एक क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, जरा ध्यान देंगे। स्क्रीन पर क्वेश्चन दिया हुआ है ना, ये क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन, पहले इसको कर ले फिर दूसरा क्वेश्चन भी बता देंगे। दो लीटर विलयन में पांच ग्राम NaCl युक्त विलयन की मोलरता की गणना कीजिए। किसकी? मोलरता की। जबकि सोडियम क्लोराइड का आणविक भार इतने ग्राम प्रति मोल है। ओके, किसकी गणना है भाई? मोलरता की। ध्यान देना जी, ध्यान ध्यान ध्यान, राइट। अब आ जाओ मोलरता की गणना कर ले। तो सबसे पहले मोलरता का सूत्र लिखेंगे कि सबसे पहले सूत्र में क्या है, क्या कहता है कि आपके पास NaCl के कितने ग्राम हैं और उसका आयतन कितने लीटर में घुला हुआ है। तो आपके दिया गया है पांच ग्राम NaCl, लेकिन मैडम ने तो क्या बताया था, मोलों की संख्या। तो बच्चों अगर मोलों की संख्या बतानी है तो ग्राम में कैसे व्यक्त करेंगे, राइट। तो ध्यान रखना, यदि कोई मोल की संख्या आपके पास हो तो मोल की संख्या को ग्राम में कैसे बदलते हैं, ग्राम में मात्रा बटा उसी पदार्थ का अणु भार। ओके, तो ग्राम में मात्रा बट्टा अणुभार आ गया, तो ये तो हो गई मोलों की संख्या, बट्टा आयतन तो लीटर में ही दिया है, कितना? दो लीटर, राइट। तो अब देखो फटाफट इसका आंसर क्या आएगा, 0.043 मोल प्रति लीटर। ये रहा आपकी मोलरता का आंसर। क्वेश्चन समझ में आ गया ना? जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट करो। डन? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल एकदम सही, स्क्रीनशॉट ले लिया है। ओके डन। अब आते हैं अपना अगला टॉपिक, मोललता। बच्चों जैसे मोलरता पढ़ा तो वहां था कि कोई भी ठोस पदार्थ यदि द्रव में मिल रहा है या ठोस ठोस में मिल रहा है, ऐसा भी हो सकता है, तब हम लोग ग्राम में उसको व्यक्त कर लेते हैं। ओके डन, पाँच ग्राम नमक, पाँच ग्राम चीनी, ब्ला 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 चलता रहता है ना। ऐसे हम लोग प्रैक्टिकल लैब जो होती है केमिस्ट्री की उसमें करते रहते हैं। फिर मोललता क्यों लिया? तो कहा कि यदि आप ठोस और द्रव ले रहे हैं तो आप मोलरता व्यक्त करते हैं, लेकिन अगर किसी भी ठोस विलायक में कोई पदार्थ घोला जा रहा है, विलायक ठोस है और उसमें कोई विलय डाला जा रहा है, तो हम उसको किसमें व्यक्त करते हैं मेरे राजा बच्चों? मोललता में। यानी अपन कैसे इसकी परिभाषा को बना सकते हैं। कहा एक पात्र लो जिसमें आपके पास बच्चों ये विलयन है और इसके अंदर अपने पास घटक है विलय और बच्चों विलायक। ठीक बात है। अब अपने पास यदि ये विलायक एक केजी हो तो कहा एक केजी विलायक में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है? उस विलयन की मोललता कहलाती है। एक केजी विलायक में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है? उस विलयन की मोललता कहलाती है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो अब चलते हैं अपन क्या करेंगे परिभाषा की ओर। तो वो परिभाषा क्या होगी आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। परिभाषा तो वैसे बनानी आ ही गई है मेरे बच्चों को, है ना। देखो अपन इसलिए इतना अच्छे से क्लियर कर रहे हैं ताकि आपको चीजें रटनी ना पड़े। इलेवन के बच्चे छोटे-छोटे होते हैं, फिर उन्हें इतनी बड़ी-बड़ी परिभाषाएं दे देते हैं तो वो डर जाते हैं। इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए शॉर्ट फॉर्म तैयार किया कि मेरे बच्चों को इतना टेंशन नहीं लेना पड़े। इसलिए बच्चों अच्छे से फटाफट अच्छे से कमेंट करो, पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है तो वो बताओ और अच्छे से पढ़ते रहो, लाइक करते रहो, कमेंट करते रहो, यस मैम समझ में आ रहा है। ओके डन, चलते हैं आगे। तो आपकी मोललता की परिभाषा क्या है? एक केजी विलायक में उपस्थित किसी विलय के मोलों की संख्या और इसे स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके डन, बिल्कुल बिल्कुल। चलो जी फटाफट लिख लो फिर तो, क्या स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो नहीं। चलो अब लिखते हैं सूत्र। सूत्र क्या कह रहा है भाई? सूत्र कह रहा है विलय के मोलों की संख्या बटा विलय का विलायक का भार ग्राम। ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई क्योंकि केजी में लिया था, ग्राम में है, केजी में भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अपन इसको ऐसे भी व्यक्त कर सकते हैं, अपन इसको ऐसे भी व्यक्त कर सकते हैं। क्लियर? विलय का भार ग्राम में बट्टा अणुभार, क्योंकि मोलों की संख्या को मैंने पीछे बताया हुआ है, आपको बस इसको एक बार देखना है ताकि क्लियर हो जाए। विलय का भार ग्राम में, अणुभार, विलायक का भार केजी में भी हो सकता है जी। बिल्कुल, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे मेरे प्यारे बच्चे। क्लियर है ना? टॉपिक समझ में आ रहे हैं या नहीं? जल्दी जल्दी बताओ, यस और नो। आपका समय बहुत कीमती है, इसीलिए मैंने ज़्यादा समय कंज्यूम ना करते हुए फटाफट टॉपिक को क्लियर किया है। जो इम्पोर्टेंट है उसके क्वेश्चंस भी किए हैं। और अब रहा आपके सामने क्वेश्चन, 6 ग्राम यूरिया 500 ग्राम जल में घुला हुआ है तो मोललता बताओ। जल्दी करेंगे क्वेश्चन सभी बच्चे। किसमें दिया है? ग्राम में, और 500 ग्राम क्या करना है जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट देखो, जल्दी स्क्रीन पर दिया है ना, विलय का ग्राम में अणुभार इंटू विलायक का भार ग्राम केजी में। अपने पास किसमें है? ग्राम में है। ओके, तो क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? हजार से गुणा। कई बारी बच्चे पूछते हैं कि ये मैम हजार कहाँ से आया? अभी मैंने बताया ना कि यदि केजी में है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ग्राम में है तो हजार तो लिखना पड़ेगा ना बेटा, इसलिए लिखा गया है। तो 500 ग्राम में है राजा, तो इसलिए अपने को क्या करना है, हजार से गुणा करना है मेरे बच्चों। ओके, तो आंसर क्या आया? 0.2 एम मोल पर केजी। डन, क्लियर हो गया, डन डन डन, बात समझ में आ गई है। तो फटाफट लाइक कर दें और फटाफट स्क्रीनशॉट भी ले लें जी, ले लें। बात समझ में आ गई ना? ओके, आगे चलते हैं। अब आपकी स्क्रीन पर दो क्वेश्चंस दिए गए हैं।
ये क्वेश्चंस आपका होमवर्क है। खुश हो जाओ, खुश हो जाओ। ये होमवर्क जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे, आपको वहां पर जाकर होमवर्क को ले लेना है और होमवर्क करना है। क्वेश्चंस के आंसर मुझे भेजने हैं और नहीं आ रहा है आंसर तो भी बताना है कि आया या नहीं, तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको वो सॉल्व करके बताऊंगी। इसके लिए आपको भी उतना ही अलर्ट होना होगा जितना अलर्ट मैं हूँ, इसीलिए हम लोग अच्छे से मिलकर पढ़ पाएंगे। ओके, आपको अच्छे मार्क्स चाहिए ना, इसलिए पढ़ना तो होगा और आपको अच्छे मार्क्स दिलाने की गारंटी हमारे Doubtnut वालों की है, क्योंकि हम बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। ओके, तो नेक्स्ट क्लास में ये क्वेश्चंस मैं करवाऊंगी, जब आपके कमेंट आएंगे कि हमें बताना है मैम, तभी मैं बताऊंगी। और चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करके जाओ। खुश रहो, मस्त रहो, अच्छे से पढ़ते रहो। Thank you.